हेलो दोस्तों, मैं अभय कुशवाहा स्वागत करता हूं आप सभी का Gurukul Career Academy. तो सिंपल अगर आप लोग यहाँ पे चेक करेंगे तो जितने भी टेंथ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स होते हैं उन सभी का एक ही दिक्कत होता है, एक ही डाउट होता है। क्या? तो वो लोग बोलते हैं कि सर हम लोग प्रैक्टिस करें ना अच्छे तरीके से तो मैथ भी हो जाता है, साइंस भी हम लोग यहाँ पे अच्छे तरीके से समझ ले तो हो जाता है, बट ये सोशल साइंस जो है कितना भी समझने की कोशिश करूँ समझ में नहीं आता। तो हम लोग यहाँ पे सिंपल इसी चीज़ का हम लोग क्या करने वाले हैं, इलाज करने वाले हैं। तो कैसे करेंगे? तो सिंपल देखिए, आप लोग को सोशल साइंस सिर्फ इसलिए नहीं समझ में आता ना क्योंकि आप लोग उसको सही तरीके से पढ़ते नहीं हो। It means क्या? तो देखिए यहाँ पे मैं आप लोगों को सोशल साइंस के जो भी यहाँ पे लेसन्स है उन सभी को पूरा पॉइंट टू पॉइंट कंप्लीट करवाऊंगा और उसके बाद पूरा कंप्लीट हो जाने के बाद मैं उस पूरे पैराग्राफ को one shot summary, it means मैं यहाँ पे आपको एक स्टोरी के फॉर्म में आपको समझा दूंगा, जिसके बेसिस पे आप लोग को एकदम स्टोरी के फॉर्म में याद हो जाएंगे। ठीक है, तो सिंपल चलिए चालू करते हैं लेसन्स को, कि इसके अंदर हम लोग किस तरीके से सबके सब चीज़ें देखेंगे। ठीक है, तो सिंपल चैप्टर नंबर वन जो है यहाँ पे वो क्या है, Heritage Of India. तो बाकी सबका मतलब तो आपको पता होगा, बट ये हेरिटेज मतलब क्या? तो देखिए हेरिटेज मतलब यहाँ पे हिंदी मीनिंग होता है विरासत या फिर धरोहर। ठीक है, अब इसका मतलब क्या? तो देखिए विरासत मतलब होता है कि जो भी चीजें हमें हमारे फोर फादर, it means हमारे पूर्वजों से जो भी हमें मिला ना, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, हेरिटेज और विरासत। ठीक है, तो अब आपको मतलब समझ में आ गया होगा कि भारत को जो भी विरासत में मिला है उसी को हम लोग इस पर्टिकुलर चैप्टर में समझने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए मैंने आपके लिए यहाँ पे इस पूरे लेसन को सेवन पार्ट्स में डिवाइड कर दिए हैं, जिसके अंदर हम लोग सबसे पहले यहाँ पे क्या करेंगे, इंट्रोडक्शन लेंगे इस पर्टिकुलर चैप्टर का, है ना। उसके बाद फिर हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा समझेंगे कि भारत का पोजिशन क्या है, है ना, कि किस लेवल पे हमारा भारत स्टैंड करता था और अभी क्या पोजीशन, उसके बारे में थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे इंट्रोडक्शन लेंगे। उसके बाद थर्ड टॉपिक में हम लोग यहाँ पे कल्चर का मतलब समझेंगे डिटेल में कि कल्चर मतलब क्या होता है। इन शॉर्ट कल्चर मीन्स होता है द वे ऑफ लाइफ, है ना, तो उसको हम लोग डिटेल में यहाँ पे समझेंगे। और फोर्थ पॉइंट में सिंपल हम लोग देखेंगे heritage of India and its type, कि भारत को क्या क्या चीज़ें यहाँ पे धरोहर में मिली थी और कितने अलग अलग टाइप के हैं वो। ठीक है, उसके बाद फिफ्थ पॉइंट में हमारे पास देखेंगे कि हेरिटेज ऑफ गुजरात, चूंकि हम लोग यहाँ पे गुजरात में रह रहे हैं तो गुजरात को क्या-क्या यहाँ पे विरासत में मिला है, उनके पूर्वजों से क्या-क्या गुजरात को मिला है वो भी तो समझेंगे ना। तो सिंपल हम लोग ये फिफ्थ पॉइंट में चेकआउट कर लेंगे। सिक्स्थ पॉइंट में हम लोग देखेंगे लैंड्स एंड पीपल। हम सबको पता है कि भारत पहले कितना समृद्ध हुआ करता था, यहाँ पे विदेशों से कितने सारे लोग इंडिया में आए थे ट्रेड करने के पर्पज से और वो लोग यहाँ पे आए और आने के बाद इंडिया में सेटल्ड होकर रह गए, है ना। यहाँ पे बिजनेस किया और सेटल होकर, मतलब यहाँ पे इंडिया में लोग एक दूसरे से शादी विवाह किए और यहाँ पे सेटल्ड होकर नई दुनिया बसाए। तो सिंपल यहाँ पे अलग अलग टाइप के लोग आ गए, है ना, क्योंकि वो जो आए होंगे उनका बोलचाल का तरीका अलग होगा, पहनने का तरीका अलग होगा, इंडिया में जो रहते होंगे उनका बोलने चलने का तरीका अलग होगा, रहने सहने का तरीका अलग होगा। तो दोनों के बेसिस पे किस तरीके से यहाँ पे चीज़ें इवॉल्व हुई उसको भी हम लोग यहाँ पे सिक्स पॉइंट में समझेंगे, ठीक है। एंड सेवन्थ पॉइंट में हम लोग देखेंगे प्रिजर्वेशन ऑफ हेरिटेज। हम सबको पता है कि हमारा हेरिटेज जो है वो कितना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है ना, जो भी हमें पूर्वजों से मिला है कितना इंपॉर्टेंट होगा, तो हम सबको उससे बचाना भी तो आना चाहिए ना। तो गवर्नमेंट ने क्या क्या यहाँ पे स्टेप्स लिए हैं हमारे हेरिटेज को बचाने के लिए और हम लोगों को क्या करना चाहिए, उन सभी चीज़ों को हम लोग यहाँ पे समझेंगे सेवेंथ पॉइंट में, ठीक है। तो आइए हम लोग यहाँ पे लेसन को शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पे सिंपल हमें क्या बोला है कि India is the land of Asian culture, मतलब भारत भूमि जो है ना वो क्या है, हमारे ये पुराने कल्चरों वाला देश है ना, पुराने संस्कृति वाला क्या है सिंपल यहाँ पे देश है। और इसका प्रमाण जो है वो हमारे यहाँ पे इंडियन स्ट्रक्चर, मतलब हमारे पुराने जो शास्त्र है ना उन सभी के अंदर हमें यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। जिसमें से एक हमारे पास है क्या, विष्णु पुराण, और उसके अंदर एक श्लोक लिखा गया है, उसके माध्यम से हमें यहाँ पे पूरा पूरा डीप explanation देख के रखा है, उसको हम लोग यहाँ पे समझते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पे बोला गया है कि ये जो भारत है वो इंडिया मीन्स इंडिया एक्सटेंड, मतलब भारत जो है वो यहाँ पे उत्तर में हिमालय पर्वत से लेकर दक्षिण में हिंद महासागर है, इंडियन ओशन क्या हमारा हिंद महासागर, तो वहां तक क्या है आपका फैला हुआ था। और उन सभी है ना, देखिए यहाँ पे ऐसा बोला जाता है कि न्यू जो भी यहाँ पे वंशज, डिसेंट मतलब क्या होता है आपका वंशज, तो जो भी यहाँ पे न्यू वंशज यहाँ पे आए उन सभी को हम लोग यहाँ पे क्या बोलते हैं, इंडियंस बोलते हैं। मतलब उत्तर में हिमालय पर्वत से लेकर दक्षिण में हिंद महासागर तक जो भी यहाँ पे नए वंशज यहाँ पे पहले से लेकर अभी तक जो भी एग्जिस्ट कर रहे हैं वो सबके सब कौन है, इंडियंस हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग यहाँ पे जब भी कोई भी कार्य को शुरू करते हैं, कोई भी शुभ कार्य को शुरू करते हैं, तो उस टाइमिंग में हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, भारत के अलग अलग नाम है उसको उजागर करते हैं, लेते हैं। जिसमें यहाँ पे सबसे पहले भारतवर्ष, भारतखंड, जम्बूद्वीप, आर्यवर्त एक्सेट्रा, ये सब के सब नाम जो है वो हम लोग लेते हैं। जैसा कि आप इस तो यहाँ पे भी आपको यहाँ पे ये चीज़ दिख रहा होगा कि जब भी कोई भी शुभ काम होता है तो वहाँ पे आपको सिंपल ये सारे के सारे नाम भारत के लिए जाते हैं एज एन किस फॉर्म में, तो यहाँ पे ओथ लेने के लिए, है ना, ये रेजोल्यूशन मतलब क्या था आपका, कसम लेने के लिए, यहाँ पे ओथ लेने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इस सारे के सारे नेम्स को हम लोग लेते हैं भारत के अलग अलग नाम, ठीक है। और उसके बाद बोला कि हमारा भारत जो है उसको गिफ्ट किया गया है नेचुरल बाउंड्रीज से, मतलब बाउंड्रीज मतलब क्या होता है आपका कि सुरक्षा करना। तो हमारे भारत को ना नेचुरली यहाँ पे सिंपल क्या किया गया है, बाउंड्रीज मिल चुके हैं। जिसमें यहाँ पे देखिए बोल के रखा है क्या कि यहाँ पे उत्तर में हिमालय पर्वत है, उसके बाद फिर हमारे पास पूरब में जो है वो क्या है आपका समुद्र है सबके सब, जिसको आप लोग यहाँ पे बचपन में, मैंने यहाँ पे बचपन में यहाँ पे कुछ रट्टा मारा था, मैं आपको सुना देता हूँ, जैसे कि हम लोग को पढ़ाया गया था कि उत्तर में हिमालय पर्वत, दक्षिण में हिंद महासागर, पूर्व में बंगाल की खाड़ी और पश्चिम में अरब सागर, है ना। तो जब भी कोई एनिमीज अगर हम पे अटैक करेगा तो उत्तर में हिमालय पर्वत है, उसको क्रॉस करके इंडिया में आना पड़ेगा, है ना। उत्तर में हिमालय और दक्षिण में क्या आपका हिंद महासागर, तो हिंद महासागर को क्रॉस करके इंडिया में आना, समझ रहे हो कितना टफ है। तो इसी तरीके से पूर्व में क्या है बंगाल की खाड़ी, तो बंगाल की खाड़ी को क्रॉस करके इंडिया में आना कितना डिफिकल्ट होने वाला है। और पश्चिम में क्या आपका अरब सागर, तो वापस अगेन क्या है आपका सागर को क्रॉस करके आएंगे तब तक तो हम लोग उसका पूरा काम खत्म कर देंगे, है ना। तो सिंपल इस तरीके से हमें नेचुरल बाउंड्रीज मिल चुकी है, ओके, मिला है, नेचुरली गिफ्टेड है सबके सब। आगे यहाँ पे बोला गया है कि from all over the world different countries memorized the Indian prosperity and come to trade. पहले की बात करें ना, पहले के टाइम के लोग जो भी यहाँ पे अलग-अलग देश थे वो इंडिया की प्रोस्पेरिटी मतलब समृद्धता, मतलब इतना भारत समृद्ध था ना, खुद पे सेल्फ रिलायंट था कि विदेशों से लोग इंडिया में आते थे क्या करने के लिए, तो सिंपल यहाँ पे ट्रेड करने के लिए आते थे ना, यहाँ पे ट्रेड करने के लिए आते थे। और यहाँ पे हर एक चीज़ को देखने के बाद सिंपल वो लोग क्या करते थे, इंडिया में सेटल्ड हो गए, मिंगल्ड हो गए, मतलब यहाँ के लोगों के साथ में शादी विवाह कर लिए और यहाँ के लोग भी उनके साथ में शादी विवाह करने के बाद सिंपल क्या हुए, मिंगल्ड हो गए, पूरी तरह से मिलजुल कर रहने लगे, ठीक है। और इसी के साथ में इंडिया का जो कल्चर है वो क्या हो गया है, ड्यू टू म्यूचुअल एक्सचेंज, है ना। उधर के कुछ कल्चर हम लोग ने अडॉप्ट किया, हमारे कल्चर कुछ उन लोगों ने अडॉप्ट किया, और दोनों का मिक्सचर के कारण सिंपल यहाँ पे क्या हुआ, म्यूचुअल एक्सचेंज हुआ, किसका, तो कल्चर का, है ना। और ये ये जो साइन है वही हमें देखने को मिलता है भारत के अंदर। आप देखोगे तो कहीं कहीं पे किसी अलग तरीके की भाषा देखने को मिलते हैं, जैसे गुजरात में गुजराती बोलते हैं, तमिलनाडु में तमिल बोलते हैं, तो हर एक साइड में अलग अलग अपना अपना खुद का भाषा है, है ना। तो जहाँ पे भी जिस तरीके के लोग आए उधर पे उस तरीके से कल्चर चालू हो गया था, ओके। और आगे बोला है कि in this way our heritage transfer generation to generation in continuously progressive. और इसी तरीके से अलग अलग टाइप के लोग आए, अलग अलग तरीके के अपने कुछ यहाँ पे कल्चर बताएं, और ये generation to generation, generation to generation simple क्या हुआ, और भी प्रोग्रेस होता गया, ठीक है। तो शॉर्ट में समरी ले लेते हैं। देखिए भारत जो है उत्तर में हिमालय पर्वत से लेकर दक्षिण में हिंद महासागर तक फैला हुआ था, और उसके बीच में जो भी आने वाले लोग हैं उन सभी को हम लोग सिंपल क्या बोलते हैं, इंडियंस बोलते हैं। कोई भी हम लोग यहाँ पे शुभ काम करते हैं उस टाइम में हम लोग यहाँ पे भारत के अलग अलग नाम लेते हैं, जिसमें भारतवर्ष, आर्य, आर्यवर्त, जम्बू द्वीप, ये सब के सब नाम हम लोग यहाँ पे लेते हैं एज एन ओथ के फॉर्म में, है ना। उसके बाद फिर यहाँ पे बोला गया कि भारत पहले के टाइम में यहाँ पे जो था इतना, सॉरी बीच में एक और पॉइंट है कि भारत को यहाँ पे नेचुरल बाउंड्रीज मिल चुकी है, जिसमें यहाँ पे उत्तर में हिमालय पर्वत, दक्षिण में हिंद महासागर, पूरब में बंगाल की खाड़ी और पश्चिम में क्या है आपका अरब सागर। ये सबके सबसे क्या हुआ है, भारत ढका हुआ है। और उसके बाद लास्ट में बोला गया है कि भारत जो है उसके अंदर विदेशों से बहुत सारे लोग भारत की प्रोस्पेरिटी को देखकर इंडिया में आते थे, इंडिया में ट्रेड करते थे और इंडिया में सेटल्ड होकर मिंगल्ड हो गए, यहीं पर रह गए और अपना जन कुछ संस्कृति हमें शेयर की, हम लोग ने अपना कुछ संस्कृति उसे शेयर की और उसके बेसिस पे यहाँ पे ये चीज़ें बढ़ते बढ़ते जनरेशन टू जनरेशन बहुत ज़्यादा क्या हो गया हमारे लिए, मतलब प्रोग्रेसिव हो गया, बढ़ता रहा बढ़ता रहा, ठीक है। ये आपका टोटल हो गया क्या आपका first point, okay clear, okay.
तो अब हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा इंडिया के बारे में ओवरव्यू ले लेते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे इस साल ज़्यादा पढ़ने को तो नहीं है, क्योंकि आप लोग यहाँ पे पिछले साल इट मीन स्टैंडर्ड नाइन्थ के अंदर ही इंडिया का प्रेजेंट एरिया वाइज किस लेवल से है वो पढ़ चुके हो, उसके बाद लोकेशन वाइज इंडिया किस लेवल से है वो पढ़ चुके हो, ठीक है। अगर हम लोग पहले के समय की बात करें ना तो भारत जो है वो बहुत ही ज़्यादा बड़ा हुआ करता था एरिया वाइज भी, ठीक है। और अगर हम लोग अभी की बात करें तो अभी जो है वो भारत पूरे वर्ल्ड में सेवेंथ नंबर में एरिया वाइज है, है ना, मतलब पूरे वर्ल्ड में सेवेंथ नंबर पे आता है एरिया वाइज। और उसके बाद पॉपुलेशन वाइज जो है वो इंडिया सेकेंड नंबर पे पोजीशन करता है पूरे वर्ल्ड में। और एक गुड न्यूज़ बताता हूँ कि इंडिया जो है अब एरिया वाइज नहीं, पॉपुलेशन वाइज पूरे वर्ल्ड में फर्स्ट नंबर पे आ चुका है, ठीक है। ये ग्रोथ हो रही है भारत की, ओके। तो हम लोग यहाँ पे अब आगे बढ़ते हैं। तो देखिए अब यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा इंडिया के हेरिटेज के बारे में पढ़ लेते हैं, ठीक है, ओके। तो अब हम लोग थोड़ा सा रिव्यू ले लेते हैं यहाँ पे इंडियन हेरिटेज का कि भारत का जो हेरिटेज है वो किस तरीके का है, ओके। तो पहले पे ही यहाँ पे क्लैरिफिकेशन दे के रखा है कि इंडिया का जो हेरिटेज है बहुत ही रिच और वेरिड। वेरिड का मतलब होता है विभिन्न, अलग अलग, है ना। तो बहुत ही महान और अलग अलग हेरिटेज हमारे भारत का है। सबसे पहले यहाँ पे बोला है आवर मदरलैंड, मतलब हमारी भारत माता है, उनको ब्लेस्ड किया गया है बहुत ही महान और अलग अलग टाइप के हेरिटेज से, ठीक है। और यही जो हेरिटेज है वो हमें दर्शाता है पूरे वर्ल्ड के सामने, ओके, इतना क्लियर। आगे बोला है कि भारत का जो कल्चर है वो सिंपल किस तरीके का है, तो ट्रेड ओरिएंटेड, मतलब हमारा भारत का कल्चर जो है ना वो बिजनेस के रिगार्डिंग बहुत ही ज़्यादा मतलब यहाँ पे सभी को रुचि थी। और उसके साथ ही साथ में यहाँ पे सभी जो पीपल्स हैं वो पीस लविंग पीपल है, मतलब शांति को एक्सेप्ट करना ज़्यादा पसंद करते हैं। उसी के साथ में बोला है कि भारत जो है वो ये तीन चीज़ का मैसेज, सत्य, चित एंड आनंद, ये तीन चीज़ का मैसेज जो है वो पूरे के पूरे वर्ल्ड को हमारे ही कल्चर से, इंडियन कल्चर से ही गया है। सत्य मतलब सिंपल यहाँ पे वो ट्रुथ है ना, हमें कभी भी सच बोलना चाहिए। मेडिटेशन करने का जो यहाँ पे जो सिस्टम है वो भी हमारे इंडिया से ही गया है। और उसके साथ ही प्लेजर, मतलब जितना मिले उतना में खुश रहो, ये भी थिंग्स हमारे इंडिया से ही सभी को मैसेज गया है। उसके साथ में बोला है इसी के साथ ही साथ में इंडिया का जो कल्चर है वो समृद्ध है, समृद्ध है अलग अलग टाइप के यहाँ पे जो भी कल्चर इंडिया में आए, आने के बाद यहाँ पे सबके सब क्या हुए, सेटल्ड हुए, उन सभी से क्या है हमारा भारत का कल्चर पूरा पूरा प्रॉस्परस मतलब समृद्ध है ना। हम सबको पता है कि भारत के अंदर कितने अलग अलग टाइप के अलग अलग देशों से लोग यहाँ पे इंडिया में आए, सेटल्ड हुए और अपने कल्चर को इंडिया में क्या किए, बढ़ाए, एलोबरेट किए, ठीक है। तो उन सभी से हमारा भारत का कल्चर क्या है, समृद्ध है। आगे बोला गया कि हम लोग यहाँ पे अडॉप्ट किए हैं क्या चीज़ को, तो नॉन वायलेंस। नॉन वायलेंस मतलब कभी भी लड़ाई झगड़ा हमें पसंद नहीं है। और उसी के साथ में हम लोग को शांति का जो प्रतीक है वो हम लोगों ने सबको यहाँ पे मैसेज दिए हैं, ओके। और उसके बाद यहाँ पे बोला है कि हम लोग के अंदर इट मीन्स यहाँ पे जो पीपल्स हैं इंडिया का वो स्टार्टिंग से ही है ना, स्टार्टिंग कहाँ से हुआ है, तो इंडस वैली सिविलाइजेशन हम लोग ऐसा मानते हैं कि ह्यूमन सिविलाइजेशन का स्टार्टिंग है, है ना। तो स्टार्टिंग से ही इंडस वैली सिविलाइजेशन से लेकर अभी तक हमारा देश जो है वो अलग अलग टाइप की जो यहाँ पे एबिलिटी है, टैलेंट्स है, स्किल्स है और इमेरिएबल स्कॉलर्स, मतलब बोल सकते हो कि बहुत ही बड़े संख्या में स्कॉलर्स यहाँ पे जो है वो क्रिएट किए गए हैं, थिंकनर क्रिएट किए गए, artist, artisan, sage, saints, scientist, historians, ये सब के सब महान महान लोग इंडिया के अंदर अपने अपने जो भी यहाँ पे टैलेंट्स हैं उनके थ्रू इंडिया को और भी बड़ा बनाया है, है ना। उसके बाद यहाँ पे बोला गया है कि इनका जो कंट्रीब्यूशन रहा है इन सभी का, इनका कंट्रीब्यूशन बहुत ही ज़्यादा है हमारे ग्रोथ में और उसके साथ ही में हमारे कल्चर को डेवलप करने में इन सभी का, है ना। ये जो आप लोगों ने अभी तक देखा जितने भी एबिलिटीज़ जो भी यहाँ पे टैलेंट्स, इमेरिएबल स्कॉलर्स आए, थिंकनर्स आए, आर्टिस्ट आए, आर्टिसंस आए, ये सबके सबका कंट्रीब्यूशन हमारे देश के डेवलपमेंट में बहुत ही ज़्यादा है। Okay, and at the ending में यहाँ पे बोल के रखा है कि कल्चर जो है वो कल्चर क्या होता है, तो culture is a sum of habits. Culture जो है वो सभी हमारी आदतों का सम, उसके बाद हमारे कस्टम्स, ट्रेडिशंस, हमारे जो भी यहाँ पे रहने सहने के तरीके हैं, ट्रेडिशन मतलब हमारे जो भी यहाँ पे संस्कार ये सब के सब हैं, उन सभी के सम्स हैं क्या आपका ये कल्चर। और जो भी हमारे लिविंग स्टैंडर्ड्स, लाइफस्टाइल है, उन सभी का सम्स क्या होता है आपका कल्चर। एक तरीके से आप ये डेफिनेशन आप लोग अच्छी तरीके से याद रखना, culture is the sum of habits, value, custom, tradition and conduct of life of humans. तो ये जो है सिंपल डेफिनेशन है। ओके, मैं लास्ट में आपको शॉर्ट में समझ देता हूँ कि हमारा जो इंडियन हेरिटेज है उनको बोल सकते हो कि हमारी भारत माता को स्टार्टिंग से ही बहुत ही अलग अलग टाइप के यहाँ पे हेरिटेज से यहाँ पे समृद्ध किया गया है। भारत जो है वो सिंपल पूरे वर्ल्ड में सत चित एंड आनंद को क्या करता है, स्प्रेड करता है। हम लोग यहाँ पे कभी भी यहाँ पे नॉन वायलेंस को क्या करते हैं, एक्सेप्ट किए हैं और उसके साथ में पीस लविंग हम लोग देश रहे हैं, ठीक है। हमारे भारत के अंदर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कल्चर के लोग आए, यहाँ पे सेटल्ड हुए और उनकी संस्कृति हमारी संस्कृति मिलकर बहुत ही अलग लेवल से हम लोग यहाँ पे चीज़ों को शो किए। उसके बाद बोला गया कि हम लोग स्टार्टिंग से ही, है ना, इंडस वैली सिविलाइजेशन से लेकर अभी तक हम लोग यहाँ पे पूरे वर्ल्ड को बहुत ही अलग अलग टाइप के थिंग्स जो है हम लोग ने प्रोवाइड किए। हमारे देश के अंदर बहुत ही अलग अलग टाइप के यहाँ पे थिंकनर्स आए, स्कॉलर्स आए, आर्टिस्ट आए, आर्टिसंस आए, सेज आए, सबके सब मिलकर हमारे देश को डेवलप्ड किए और यही जो है ये पूरे वर्ल्ड को भी कहीं ना कहीं यहाँ पे डेवलप्ड किए हैं, ठीक है। तो ये सिंपल हो गया हमारा इंडियन हेरिटेज। ओके, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कल्चर को और भी डिटेल में कि कल्चर होता क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग ये डेफिनेशन याद रखिएगा कि culture means a way of life. ये मेन पॉइंट है आपका कि कल्चर क्या होता है, कि कल्चर जो है वो वे ऑफ लाइफ मतलब जीने का तरीका है। कल्चर से ही हम लोग यहाँ पे जीते हैं। जैसे कि मैं हिंदी बोलता हूँ तो ये हमारा कल्चर है, है ना। मैं शर्ट्स और पैंट्स पहनता हूँ तो ये हमारा कल्चर है। तो कल्चर मीन्स आप ऐसा बोल सकते हो कि द वे ऑफ लाइफ, जीने का जो तरीका होता है वही क्या होता है आपका कल्चर होता है। ये मेन पॉइंट आप लोग लिख लीजिएगा इसको, ठीक है। आगे बोला कि कल्चर जो होता है वो चेंजेस अकर करता है कोई भी पब्लिक और सोशल रूल्स और रेगुलेशंस के अंदर क्या करता है या सोसाइटी के अंदर, यही जो है वो चेंजेस लाता है। जैसे कि एक सोसाइटी के अंदर अलग अलग टाइप के जैसे कि लोग रहते हैं, जैसे कि आप गुजरात में रहते हैं तो आपको पता होगा कि यहाँ पे हर एक राज्य से लोग आके रह रहे हैं, है ना। तो उन सभी को देखेंगे, जैसे यहाँ पे जो भी तमिल के हैं उन लोग का बोलने का तरीका अलग रहता होगा, जो भी हमारे यूपी बिहार से हैं उन सभी का बोलने चलने का तरीका अलग रहता होगा, उनके पहनने का तरीका अलग है। तो वही बोला है कि ये जो कल्चर होता है ना वही चेंजेस, मतलब वही हमें यूनिकनेस दिखाता है पूरे सोसाइटी के अंदर, लोगों के सामने और सोसाइटी के सामने। ओके, आगे बोला है कि हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि इट कैन बी सेड, हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि कल्चर जो होता है वो यहाँ पे क्या है, टोटल हैबिट, जो भी हमारे आदतें सारे के सारे हैं वो, हम लोग की जो भी वैल्यूज़ है जिसके थ्रू हम लोग जाने जाते हैं वो, कस्टम्स हम लोग जिस तरीके से जीते हैं वो, ट्रेडिशंस हमारे जो भी संस्कार हैं वो, उसके बाद आइडियल ऑफ लीडिंग जिस तरीके से हम लोग को जीने चलने का तरीका है वो, वही सब के सब क्या है हमारा कल्चर है। ठीक है, तो ये सिंपल हो गया। मैं लास्ट में शॉर्ट में समझ देता हूँ कि कल्चर जो होता है वो सिंपल हम लोग के जीने के तरीका होता है। ठीक है, जिसमें हम लोग यहाँ पे जो भी हमारे हैबिट्स है, जो भी हमारे ट्रेडिशंस हैं, उन सभी चीज़ों को शो करते हैं और उसी के बेसिस पे हम लोग दूसरों के सामने थोड़ा सा यूनिक और अलग दिखते हैं। ठीक है, तो ये हो गया आपका कल्चर। अब हम लोग यहाँ पे हेरिटेज के बारे में पढ़ते हैं कि हेरिटेज क्या है। ओके, हेरिटेज, हेरिटेज मतलब हम लोग पहले भी समझ चुके हैं, अब आपको डेफिनेशन के साथ में अच्छी तरीके से समझा के रखा है। जो मैंने बोला सेम टू सेम वही आपको देखने को मिलेगा। देखिए, heritage means a valuable gift from our forefather to us. Valuable gift हमारे फोर फादर मतलब हमारे पूर्वजों से जो भी हमें मिला है, हमें मिला है, उससे ही हम लोग क्या बोलते हैं, हेरिटेज बोलते हैं। ठीक है, आगे बोला है कि भारत का जो इतिहास रहा है ना वो बहुत है ना थाउजेंड्स ऑफ ईयर साल पुराना है, है ना, हजारों साल पुराना हमारा इतिहास रहा है। ओके, आगे बोला है कि इसीलिए हम लोग ऐसा स्कूल में जब भी प्लेज लेते हैं तो हम लोग ये बात जरूर बोलते हैं क्या कि आई लव माई कंट्री, मुझे हम देश से बहुत ज़्यादा प्यार है। और साथ ही साथ में हम लोग ये भी बोलते हैं कि आई एम प्राउड, मुझे गर्व है इनके रिच एंड वेरिड हेरिटेज के ऊपर। ये इतना महान और इतना विविध टाइप के हेरिटेज हमारे पास है ना, इसके ऊपर हमें क्या है, गर्व है। ये भी हम लोग यहाँ पे प्लेज लेने के टाइम पे बोलते हैं, आपको याद भी होगा। ठीक है, वी डिवाइड, इसीलिए हम लोग यहाँ पे क्या किए हैं कि हमारे हेरिटेज को सिंपल यहाँ पे दो पार्ट्स में डिवाइड किए हैं। सबसे पहले तो है आपका नेचुरल हेरिटेज। तो नेचुरल हेरिटेज में हम लोग सिंपल नेचुरली जो भी मिला है उसके बारे में पढ़ेंगे, and cultural heritage of India में हम लोग यहाँ पे जो भी हमारे फोर फादर से मिले हैं वो क्या होता है हमारा कल्चरल हेरिटेज। तो जो भी हमारे फोर फादर से मिला है उसको हम लोग यहाँ पे कल्चर हेरिटेज में पढ़ेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम लोग यहाँ पे नेचुरल हेरिटेज से। ठीक है, ओके, तो नेचुरल Heritage Of India के अंदर सिंपल यहाँ पे आप लोग को बताया गया है कि जो आपको ये परिणाम दिख रहा है ना, इतना क्लोज रिलेशनशिप किसके किसके बीच में, तो हमारे नेचर, हमारे एनवायरनमेंट और हम लोग ह्यूमन लाइफ के अंदर जो आपको इतना क्लोज रिलेशनशिप दिख रहा है, यही क्या है आपका नेचुरल हेरिटेज। मैं आपको सिंपल बताता हूँ, जैसे कि आप देखिए नेचर, नेचर में आ गया आपके पास ट्री हो गया, रिवर्स हो गए, सब के सब आपके नेचर्स हैं। तो ये जो है tree, for like example tree, tree जो आपको यहाँ पे क्या करते हैं, ऑक्सीजन्स देते हैं, तो ये हमारे एनवायरनमेंट में जाते हैं और उसके बाद हम लोग इसको गेन करते हैं। तो सोचो कितना बेस्ट रिलेशनशिप है हमारे बीच में। तो ये जो है यही सिंपल क्या है आपका नेचुरल हेरिटेज, ठीक है। इसके अंदर और भी कुछ दिया है, देखिए जैसे कि नेचुरल Heritage Of India जो है ना वो बहुत ही यूनिक और वेरिड है, है ना, मतलब सबसे अलग और विभिन्न विभिन्न प्रकार के हमारे नेचुरल हेरिटेज हैं। इसके अंदर क्या क्या इंक्लूड है, तो देखिए इसके अंदर हमारे पास माउंटेन्स है ना, नेचुरल हेरिटेज के अंदर क्या क्या आता है इसको याद रखिएगा। नेचुरल हेरिटेज के अंदर हमारे पास आते हैं mountains, forest, deserts, rivers, streams, seas, tree, plant, creepers, flowers, leaves, insects and varied landscape, है ना। लैंडस्केप मतलब आप लोग यहाँ पे और भी डिटेल में पढ़ोगे आगे। Landscape, wide range of minerals, इतने टाइप के अलग अलग टाइप के मिनरल्स हमारे पास है, ये सब के सब ही हमारे लिए नेचुरल हेरिटेज है। वेजिटेशन, वनस्पतियाँ सबके सब, प्लांट्स एंड एनिमल्स, जितने भी टाइप के प्लांट एंड एनिमल्स हैं सबके सब आपका नेचुरल हेरिटेज है। ये सब, ये जितने भी आपने नाम लिए ये सबके सब आपके क्या है, नेचुरल हेरिटेज के अंदर आता है, ठीक है। आगे बोला कि हम सबके सब जो है यहाँ पे नेचर के ही तो बच्चे हैं ना, हम लोग को नेचर से ही यहाँ पे प्रकृति के तौर पे हम लोग यहाँ पे हैं, सबके सब उन्हीं के भरोसे जी रहे हैं, तो हम सबके सब नेचर के ही बच्चे हैं। इसीलिए यहाँ पे बोला गया है कि नेचर ने हमें रहने के लिए बहुत ही बेस्ट तरीके से अरेंजमेंट किए हैं। किस किस चीज़ का, तो फूड का, है ना, खाने का, पानी का, फ्रेश एयर का, है ना, इतना शुद्ध हवा मिलता है उसका, उसका ड्वेलिंग मतलब रहने का, उसके बाद फिर कैटर्स ऑफ our need, जो भी आपकी आवश्यकताएं हैं उन सभी को हमारे नेचर ने हमारे लिए पूरा किया है, ठीक है। आगे बोला है कि हम लोग यहाँ पे इसीलिए क्या करते हैं, हमारे नेचर को बहुत ही रिस्पेक्टफुली और आशा की दृष्टि से हम लोग इनको देखते हैं। हम लोग हर एक चीज़ के लिए डिपेंडेंट है हमारे नेचर के ऊपर, ओके। आगे बोला कि जो इसका बेस्ट एग्जांपल जो है कि हमारा रिलेशन कितना बेस्ट है हमारे नेचर के साथ में, इसका एग्जांपल जो है वो हमारे पुराने कुछ कहानियां हैं उनके बुक्स में भी लिखा गया है, जैसे कि जिसमें यहाँ पे आपके पास पंचतंत्र की कहानियाँ देख लीजिए, या फिर आप जाटका टेल्स जो बुद्धिस्ट लोग का रिलीजन्स का राजका टेल है उनके अंदर आप अगर आप चेक करेंगे तो उसमें भी आपको यहाँ पे दिखेंगे। उसके बाद फिर जितने भी हमारे यहाँ पे क्लासिकल और फोक म्यूजिक्स हैं उन सभी के अंदर जो भी यहाँ पे रेंज है, जो भी यहाँ पे म्यूजिक के रेंज है, वो सब के अंदर भी आपको यहाँ पे हमारे नेचुरल हेरिटेज का यहाँ पे क्या देखेंगे, वर्णन देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे बोला गया कि Unani and nature cure are also totally based on nature. आप बोल सकते हो कि जो हम लोग यहाँ पे आयुर्वेदिक के बेसिस पे यहाँ पे जो भी इलाज करते हैं या फिर यूनानी बेसिस पे जो भी हम लोग इलाज करते हैं वो सब के सब भी यहाँ पे टोटली नेचर के ऊपर ही डिपेंडेंट है, ठीक है। मैं लास्ट में शॉर्ट में समझ दे देता हूँ कि देखिए जो आपका नेचुरल Heritage Of India है, जो आप लोग इतना बेस्ट रिलेशनशिप देख रहे हैं हमारे एनवायरनमेंट के बीच में, हमारे नेचर के बीच में और ह्यूमन लाइफ के बीच में, ये सब के सब जो है एक बेस्ट एग्जांपल है किसका, नेचुरल Heritage Of India का। अगर आप लोग यहाँ पे चेक करेंगे तो नेचुरल Heritage Of India जो है बहुत ही यूनिक और विभिन्न प्रकार के अलग अलग है, ठीक है। इसके अंदर हमारे नेचुरल Heritage Of India के अंदर बहुत अलग टाइप की चीज़ इंक्लूडेड है, जिसमें यहाँ पे आपके पास सबसे पहले नेम्स बहुत सारे हैं, ये माउंटेन्स, फॉरेस्ट, ये सब के सब जितने भी हैं वो सब के सब आपके क्या है, नेचुरल Heritage Of India के अंदर ही आते हैं, ठीक है। हम जितने भी लोग हैं वो सब के सब नेचर के ही बच्चे हैं, इसीलिए नेचर ने हमें रहने के लिए बहुत ही बेस्ट तरीके से हर एक चीज़ का अरेंजमेंट किया, जैसे खाने का, पीने का, रहने का, उसके बाद फिर फ्रेश एयर का, इन सभी का बहुत ही बेस्ट तरीके से अरेंजमेंट किए हैं। उसके बाद बोलें कि इसीलिए हम लोग भी यहाँ पे नेचर को ट्रीट करते हैं कि हम लोग नेचर के ही बच्चे हैं और हम लोग इनके प्रति एक बहुत ही आशावादी दृष्टि और रिस्पेक्टफुली हम लोग इनको, नेचर को हम लोग देखते हैं। और हम लोग का जो बेस्ट रिलेशनशिप है हमारा और नेचर का, उनका यहाँ पे वर्णन हमारे कुछ यहाँ पे पुराने बुक्स हैं, स्टोरीज के बुक्स हैं, उन सभी के अंदर भी देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पे पंचतंत्र हो गया, जातका टेल्स ऑफ बुद्धिस्ट रिलीजन्स के जो भी यहाँ पे है उनके अंदर, वो सब के सब में हमें यहाँ पे इनका बेस्ट एग्जाम्पल देखने को मिलता है। और उसके बाद फिर यहाँ पे लास्ट में बोला कि कुछ क्लासिकल म्यूजिक्स हैं, फॉक म्यूजिक्स हैं, उन सभी के अंदर भी हमारे यहाँ पे इनका वर्णन देखने को मिलता है। और लास्ट में यहाँ पे बोला गया कि आयुर्वेदा और यूनानी जो है वो भी एक टाइप से नेचुरली ही हम लोग यहाँ पे क्या किए हैं, उन नेचर के ऊपर ही बेस्ट है ये सब के सब ट्रीटमेंट। ओके, तो ये सिंपल हो गया आपके पास नेचुरल Heritage Of India का थोड़ा सा वर्णन। अब हम लोग यहाँ पे एक एक करके अच्छी तरीके से इसको समझते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे लैंडस्केप के बारे में समझते हैं। तो देखिए जो भी आपको यहाँ पे ब्यूटीफुल लैंडस्केप्स दिख रहे हैं वो सिंपल कुछ और नहीं होते, बल्कि क्या है यहाँ पे जमीन के डिफरेंट डिफरेंट शेप्स है ना, जमीन पे आपको डिफरेंट डिफरेंट बना हुआ शेप जो भी दिखते हैं ना वो है आपका लैंडस्केप, है ना। और हमारे पास जो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल लैंडस्केप का वो क्या है, हिमालय, है ना। हिमालय एक टाइप का लैंडस्केप है। आप चेक करोगे देखो इसके ऊपर किस तरीके से अलग अलग टाइप के शेप्स बने हैं, ये देखिए, और ये कितना ब्यूटीफुल देखने में लग रहा है। तो यही आपका लैंडस्केप। और हिमालय के बारे में कुछ डिटेल में यहाँ पे बता के रखे हैं कि जैसे कि यहाँ पे जो है हिमालय है वो बहुत ही ज़्यादा संपन्न है और प्रचुर मात्रा में इसके ऊपर अलग अलग टाइप के वेजिटेशन मतलब जड़ी बूटी पाए जाते हैं, मिनरल्स पाए जाते हैं, अनजान अनजान पक्षी पाए गए हैं, जानवर भी हमें देखने को मिलते हैं, पहाड़ों के चोटियां पाए जाते हैं अलग टाइप के, जो कि यहाँ पे पूरी तरह से स्नो से ढका हुआ है। और उसमें से हमें यहाँ पे गिफ्ट मिलता है बहुत सारे अलग अलग टाइप की नदियों का, है ना। यहाँ पे नदियाँ भी उसी से बहती है, जितने भी नदियों में पानी आती है ऑलमोस्ट उसमें से ही उसके बर्फ़ को पिघलने से बनती है। तो सिंपल आप देखिए अभी कि कितने सारे अलग अलग टाइप के गिफ्ट्स हमें कहाँ से मिलते हैं, तो हिमालय से मिलते हैं, ठीक है। और यहाँ पे बोला गया है कि पहाड़ों के ऊपर ही अलग टाइप के यहाँ पे टेराई फॉरेस्ट मतलब कि बड़े बड़े घासों वाले जंगलों भी हम यहाँ पे यहाँ पे लैंडस्केप्स के ऊपर ही हमें देखने को मिलता है। और लैंडस्केप के ऊपर अलग अलग टाइप के यहाँ पे पिलग्रिम्स प्लेसेस मतलब धार्मिक स्थल भी बने हुए हैं, जिसमें से कुछ नाम यहाँ पे देखने जाएंगे तो अमरनाथ, बद्रीनाथ, केदारनाथ, समिट ऑफ नंदा देवी, ये सब के सब जो है ये पहाड़ों के ऊपर ही बना हुआ है। ओके, आगे बोला कि यहाँ पे ये जो देखने जाएंगे हिमालय का, तो हिमालय का जो है ये पुराने समय से ही हमारे देश के लिए बहुत ही ज़्यादा ग्रेट इंपॉर्टेंस रहा, उसकी महत्वपूर्णता जो है वो बहुत ही ज़्यादा रहा है हमारे एशियन टाइमिंग से। ठीक है, ये क्लियर हुआ। आशा करता हूँ कि आपको अच्छी तरीके समझ में आ गया। हम लोग डायरेक्टली देखते हैं रिवर्स को। ठीक है, छोटे छोटे पॉइंट्स से जल्दी जल्दी कवर करते हैं। तो देखिए रिवर्स जो होता है वो सिंपल यहाँ पे देखने जाएंगे तो स्टार्टिंग से ही हमारे लिए बहुत अलग अलग टाइप से जो भी यहाँ पे हमें रास्ते चाहिए होते, जो भी चीज़ें हम लोग को चाहिए वो हमें प्रोवाइड करते आ रहा है। इंडियन कल्चर जो है, हमारा भारतीय संस्कृति जो है वो बहुत सारे ऐसे भारतीय संस्कृति है जो नदियों के किनारे ही डेवलप्ड हुई है, जिसमें सबसे फेमस है इंडस और रावी, है ना। आपने सुने भी होंगे हिस्ट्री के अंदर इंडस वैली सिविलाइजेशन, है ना, सिंधु घाटी सभ्यता, ये कोई और नहीं बल्कि इंडस नदी के किनारे ही बसा हुआ है ना। तो यहाँ पे बहुत सारे ऐसे इंडियन कल्चर फ्लोरिस्ट हुए हैं, पनपे हैं, बढ़े हैं आगे। आगे बोला कि जो रिवर है ना, इंडिया के अंदर बहुत और भी बड़े बड़े रिवर्स हैं जिसको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया गया है इंडिया में। जो सबसे बड़ा नदियाँ हैं गंगा, यमुना, सरस्वती, इंडस, नर्मदा, गोदावरी, कृष्णा, ये सब के सब भारत के कुछ प्रसिद्ध नदियों में से एक नदी है, है ना। उसके बाद बोला है कि बहुत सारे यहाँ पे इंडिया के पीपल हैं वो उनको हमारे देश की नदियाँ ना बहुत ज़्यादा यहाँ पे इन्फ्लुएंस्ड किए हैं, उनको हेल्प किए हैं, समृद्ध किए हैं। जैसे कि यहाँ पे हमें नदियों से क्या-क्या मिलता है, तो नदियों से हमें यहाँ पे पीने पीने योग्य पानी मिलते हैं, यहाँ पे घर के काम करने योग्य पानी मिलते हैं, सिंचाई के लिए पानी, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए भी पानी हमें नदियों से कई कितनी बार मिलते हैं। उसके बाद फिर आगे बोला है कि इनके साथ ही साथ में हम लोग और भी, है ना, जो भी इंसान है और भी अलग-अलग काम के लिए ही नदियों के ऊपर डिपेंडेंट हैं। जैसे कि यहाँ पे इंडस्ट्रीज़ के इंडस्ट्रीज़ बहुत सारे देखोगे तो आप नदियों के किनारे ही बसे हुए रहते हैं। उसके बाद फिर मिट्टियों के बर्तन बनाना उसको वो सब नदियों के किनारे हमें मिलता है। उसके बाद बिल्डिंग्स को प्लास्टर करना, घर को प्लास्टर्स करना, ये सब के सब जो है वो नदियों से ही हमें यहाँ पे क्या हो पाता है, पॉसिबल हो पाता है। उसके बाद बोला कि रिवर जो है, river water has made human life beautiful and prosperous, है ना, कि जो नदी है वो नदी के पानी बोल सकते हो हमारे ह्यूमंस लाइफ के लिए बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे हेल्पफुल और प्रॉस्पेरस मतलब समृद्ध किए हैं उसके बेसिस पे। उसके बाद लैंडस्केप जो है, कोई भी आप लैंडस्केप पे चले जाओगे और वहाँ पे बाजू में आपको नदी दिखे तो देखो खासकर dusk and down and dusk, मतलब सुबह और शाम के टाइम पे आप जब भी कोई नदी के किनारे कोई लैंडस्केप को देखोगे ना तो वाव फीलिंग आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, fantastic. And on the river side जब पूरा बेस्ट लेवल से आपको देखने में फील आए कि वाह कितना बेस्ट फीलिंग है वहाँ पे। ओके, आगे बोला कि और ये जो लैंडस्केप्स और इस लेवल से आपके पास रिवर्स के बाजू में यहाँ पे लैंडस्केप होते हैं वो बहुत सारे यहाँ पे आर्टिस्ट है ना उन लोग को भी यहाँ पे एक तरीके से प्रेरणा देते हैं कि वो लोग कुछ एथलेटिक सीन्स बना पा, पाए, मतलब बहुत ही अट्रैक्टिव और बेस्ट लेवल के सीन्स वहाँ पे वो लोग बना पाए। ठीक है, तो ये हो गया सिंपल आपका रिवर के बारे में। अब हम लोग चेक करते हैं यहाँ पे वेजिटेशंस।
वेजिटेशन, वेजिटेशन मतलब सिंपल हिंदी मीनिंग होता है यहाँ पे वनस्पति या फिर जड़ी बूटी। समझते हैं इसको डिटेल में। तो देखिए जो भी भारत के लोग यहाँ पे स्टार्टिंग है ना, पुराने समय से ही यहाँ पे क्या करते हैं, एनवायरनमेंट को बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, है ना। और इसका प्रमाण हमें साफ-साफ कहाँ देखने को मिलता है, तो हम लोग को जो प्यार है, अफेक्शन है किसके प्रति, फ्लावर्स के प्रति, श्रब्स के प्रति या फिर प्लांट्स के प्रति, उससे देखने को हमें मिलता है, है ना। हम लोग अभी भी पूजा में फ्लावर्स का यूज़ करते हैं, तो साफ-साफ कहीं यहाँ पे कितना प्यार है हमें पता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो जो भी यहाँ पे इंसान है, जानवर है या फिर पक्षी है, वो लोग डायरेक्टली डिपेंडेंट ही तो है किसके ऊपर, पेड़ पौधे के ऊपर अपने खाने के लिए, है ना। जो भी आप खाना खाते हो सबके सब पेड़ पौधे से ही तो आता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे हम लोग ऐसे भी हैं कि बनियान, पीपल और तुलसी, है ना, तुलसी के पौधे को हम लोग यहाँ पे पूजा में भी यूज़ करते हैं भारत के अंदर, है ना। आगे बढ़ते हैं। तो जो भी यहाँ पे आप लोग का अनाज, सीरियल, पल्सेस, दाल हो गए, ऑयल सीड्स हो गए, ये सब के सब जो प्लांट्स से है ना, ये सब भी प्लांट्स से हमारा जो भी ग्रीन लैंड्स है वो सब के सब भरा हुआ है। और जो भी हमारे यहाँ पे जंगल्स हैं वो सारे जंगल्स के अंदर बहुत अलग अलग टाइप के यहाँ पे अल्ट्रा एनरिच्ड टाइप से हमारे पास क्या है, मेडिकल प्लांट्स सबके सब भरे पड़े हैं, है ना। जिसके अंदर अगर आप चेक करने जाओगे तो देखो यहाँ पे आंवला, वेहेंद्रा, एलोवेरा, अदृश्य, नीम्स, ये सब के सब जो है वो आपको आमतौर पे देखने को मिल जाएंगे हमारे जंगलों के अंदर। और इनफैक्ट अभी के टाइमिंग तो सबके सब भी यहाँ पे उनको उगाना शुरू किए हैं, है ना। तो ये सबसे एनरिच्ड है हमारा भारत। ओके, आगे यहाँ पे बोला है कि कुछ मेडिकल और फ्लावर्स को देखने जाओगे तो जैसे कि यहाँ पे आगे हमारे पास रोज है ना, गुलाब, तो उसके बाद फिर लोटस, मोगरा, दामारो, ये सब इनका शॉर्ट नेम जैस्मिन जिसको आप बोलते हो मोगरा को, ये सब का अलग अलग नाम भी दे के रखा है यहाँ पे। सनफ्लावर हो गया, चंपा हो गया, जूही हो गया, ये सब के सब जो है जैस्मिन हो गया, ये सब के सब जो है फ्लावरिंग प्लांट है। फ्लावरिंग प्लांट को अगर आप चेक करने जाओगे तो ये जितने भी फ्लावरिंग प्लांट हैं इनसे जड़ी बूटी भी के तौर पे भी हम लोग इसको यूज़ करते हैं। It means हम लोग इसको यहाँ पे एज एन मेडिसिन प्लांट के तौर पे भी हम लोग इसको यूज़ करते हैं, है ना। तो इसके बेसिस पे हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि ये सारे सारे प्लांट्स एंड ट्रीज जो है वो हमारे ह्यूमन लाइफ को बहुत ही सुंदर, सुगंधित और हेल्दी बनाते हैं और समृद्ध बनाते हैं, ठीक है। और हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि जितने भी हमारे सोशल है ना, सामाजिक और धार्मिक यहाँ पे काम होते हैं, उन सभी के अंदर वेजिटेशन का बहुत ही बड़ा रोल है, उसके बिना शायद सब कुछ अधूरा है। ओके, तो ये हो गया हमारा वेजिटेशन कंप्लीट। अब हम लोग देखते हैं वाइल्ड लाइफ, मतलब जंगली जीवन। तो देखिए हमारा भारत जो है वो नेचर लवर भी है, है ना, प्राकृतिक से हमें बहुत ज़्यादा प्यार है पुराने समय से, है ना। आगे बोला है कि हमारा भारत जो है एनिमल्स को भी बहुत ज़्यादा प्यार करता है, ये हमारे कल्चर को भी शो करता है। जैसे कि यहाँ पे देखने जाओगे तो हमारे देश के अंदर मैक्सिमम आपको जनरली देखने को मिल जाएंगे कौन कौन सा, tigers, lions, elephant, rhino, foxes, bears, deer, sambar, sambar, rabbit, python, snakes, mongoose, उसके बाद फिर लिजार्ड, ये सब के सब जो है वो हमारे सामने बहुत ही आसानी से हमें देखने को मिल जाते हैं और बहुत ही अच्छी तरीके से आप लोग यहाँ पे कहीं भी जाओगे ना नॉर्मल जंगल में तो आपको देखने को ये सब मिल जाएंगे। ये हमारे देश के अंदर पाए जाते हैं। एशियन लायन सिर्फ जो है ना, एशियन लायन ये सिर्फ और सिर्फ हमारे पास कहाँ देखने को मिलते हैं, तो ये गुजरात के गिर फॉरेस्ट के अंदर हमें यहाँ पे सिर्फ देखने को मिलते हैं और ये इंडिया में पाए जाते हैं। ओके, आगे बोला कि हम लोग यहाँ पे हमारे रिलीजियस है ना, हमारे धार्मिक जो भी यहाँ पे देवी देवता हैं उनके व्हीकल के तौर पे भी हम लोग यहाँ पे वाइल्ड एनिमल जो है उनको जानते हैं। जैसे यहाँ पे हम लोग अपने देवी देवताओं में, जैसे कि यहाँ पे टाइगर को मानते हैं कि वो हमारे भगवान का व्हीकल्स हैं। पीकॉक है ना, शंकर भगवान के जो हमारे सन हैं उनके जो है सवारी कौन है आपके, पीकॉक्स हैं। उनके बाद एलिगेटर्स, ईगल्स एज एन विष्णु भगवान की सवारी माना गया है। तो ये सब के सब जो है हम लोग यहाँ पे उनको वर्शिप करते हैं, पूजा करते हैं और ये वाहन है भगवान के हमारे। आगे जो है हमारे नेशनल करेंसी के अंदर भी इनकी हाई वैल्यूड है। जैसे कि यहाँ पे एक फोर हेड लाइन जो है वो आपको आसानी से देखने को मिल जाएगा हमारे करेंसीज के अंदर। उसी के साथ ही साथ में आपको हॉर्स एंड बुल भी देखने को मिलेगा हमारे करेंसी के अंदर, है ना। उसके बाद यहाँ पे बोला गया इसीलिए ये लोग इतना इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने भी इनको प्रोटेक्शन करने के लिए बहुत सारे सारे यहाँ पे वाइल्ड लाइफ रिजर्वर है ना, जंगली जानवर को बचाने के लिए, उनको रिजर्व करने के लिए बहुत सारे क्रिएट किए हैं, जिसके अंदर बहुत ही स्ट्रिक्टली लॉ बनाए गए हैं ताकि हम लोग उनको अच्छी तरीके से उनके लाइफ को प्रोटेक्ट कर पाएँ, बचा पाएँ। ठीक है, तो ये सिंपल हो गया आपके पास वाइल्ड लाइफ। और इसी को इसी के साथ में हम लोग यहाँ पे कंप्लीट करते हैं हमारे नेचुरल हेरिटेज। ठीक है, अब हम लोग यहाँ पे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, जो कि हमारे पास कल्चरल हेरिटेज। सिंपल वर्ड्स में बता देता हूँ मैं कि culture heritage it mean simple way में क्या होता है, मैन मेड हेरिटेज। जो भी चीज़ें हमारे फोर फादर्स हमारे लिए बनाए हैं, छोड़ कर गए हैं, वो सबके सब हमारा क्या है, कल्चरल हेरिटेज। यही चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। देखो, India has gifted to the world diverse and rich heritage. India से जो है कितने देशों को क्या क्या चीज़ें नहीं देख दिए हैं, है ना। हम सभी को पता है कि हमारा भारत पहले कितना समृद्ध था, है ना। इसी को देखते हुए यहाँ पे जो है कल्चर, यहाँ पे चाहो तो इसको टिक कर लो कि culture heritage is man made heritage. Culture heritage जो होता है वो इंसानों की तरफ से बनाया गया जो भी हमारे यहाँ पे चीज़ें हैं वो सब होते हैं। ठीक है, वट एवर, इसको भी चाहो टिक कर लो, what ever is receive और created by human with his tact, wisdom, art and skills is called cultural heritage. Most important कि जो भी चीज़ें हमें हमारे पूर्वजों से, हमें पहले के लोगों से जो भी उनकी चातुर्य, जो भी उनकी विजडम, बुद्धिमत्ता, उनकी कलाओं से हमें यहाँ पे मिला है, वो सबके सब हमारा क्या है, कल्चरल हेरिटेज। हम लोग यहाँ पे देखने जाएंगे तो स्टार्टिंग है ना, अभी आप लोग पढ़ोगे आगे बहुत अलग टाइप के लोग आए, आर्यन आए, द्रविडियंस आए, तो यहाँ पे बोला गया कि हम लोग का स्टार्टिंग जो आर्यन है ना, आर्यन से लेकर अलग अलग टाइप के यहाँ पे वंशज के लोग आए, आर्यन, क्षत्रिय, कुषाण, Huns, Persians, Turkish, Arabs, Mughal, Britishers, French, ये सब के सब अलग अलग टाइप के लोग इंडिया में आए, सेटल्ड हुए, अलग अलग कास्ट के, ट्राइब्स के लोग इंडिया में आए, सेटल्ड हुए, और उन लोगों ने क्या किया, एक्सचेंज किया अपने जो भी यहाँ पे कल्चर थे इंडिया के साथ में, और इसीलिए हमारा भारत जो है वो बहुत ज़्यादा रिच हो गया कल्चरल हेरिटेज को लेकर, है ना। तो हम लोग यहाँ पे अच्छी तरीके से समझ चुके हैं कल्चरल हेरिटेज। शॉर्ट में समझ देता हूँ कि cultural heritage means nothing but you can say कि जो भी चीज़ें हमें हमारे फोर फादर से मिले हैं, उनके चातुर्य के बेसिस पे, उनकी बुद्धिमत्ता के बेसिस पे, उन सभी को हम लोग यहाँ पे क्या बोलते हैं, कल्चरल हेरिटेज, है ना। एग्जाम्पल के तौर पे देख सकते हो तो जो भी किलाएँ विलाएँ बनाए गए हैं, जो भी हमें यहाँ पे पढ़ने को मिलता है, वो सबके सब एक टाइप का कल्चर हेरिटेज ही है। ओके, अब हम लोग यहाँ पे बढ़ते हैं, डिटेल में समझते हैं, देखते हैं कल्चरल हेरिटेज को, ठीक है। तो यहाँ पे जो भारत के लोग रहे हैं ना, वो ऐतिहासिक काल से ही, पहले के समय से ही पूरे वर्ल्ड को बहुत कुछ दिए हैं, कंट्रीब्यूट किए हैं, है ना। तो क्या दिए हैं? तो सबसे पहले तो भारत ने पूरे देश वर्ल्ड को अलग-अलग तरीके की कलाएं सिखाए हैं, है ना। आर्ट मतलब कलाएं सिखाए हैं। जो सबसे इंपॉर्टेंट कलाएं हैं वो है आर्किटेक्चर्स का और स्कल्पचर का। आर्किटेक्चर मतलब आप बोल सकते हैं घर बनाना, उसके बाद मंदिरें बनाना, ये बिल्डिंग से सब के सब जो बनाते हैं ना वो स्कल्पचर होते हैं। तो ये भारत ने सिखाया है। और उसके बाद मूर्ति बनाना, है ना, मूर्तियाँ अलग अलग टाइप की मूर्तियाँ बनाना भारत से ही सबके सब सीखे हैं। और ये जो है ये चीज़ हम लोग के देश में पाँच हज़ार साल पहले से हो रहा है और इसका प्रमाण है ना, ये इसका प्रमाण मतलब हमारे देश के अंदर स्कल्पचर और आर्किटेक्चर्स का कलाएं हैं वो पाँच हज़ार साल पुराना है। इसका हमारा पास सबूत जो है वो इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर हमें इसका सबूत देखने को मिलता है। इंडस वैली सिविलाइजेशन मतलब सिंधु घाटी सभ्यता, है ना। ये एक सभ्यता रहे हैं जो हमारे देश का पाँच हज़ार साल पहले से कहीं ना कहीं यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है। पाँच हज़ार पहले से ये सभ्यता हमारे देश में रह चुके हैं, है ना। उसके बाद फिर यहाँ पे बोले हैं कि जब भी हम लोग यहाँ पे देखते हैं फिगर किनका किनका, तो बहुत अलग अलग टाइप के हमारे देश के अंदर पहले की मूर्तियाँ कुछ मिले हैं भगवान के, देवी देवताओं के। उसके बाद कुछ ह्यूमन की मूर्तियाँ भी देखने को मिले हैं, कुछ जानवर की मूर्तियाँ देखने को मिले हैं और कुछ टॉयज़ के भी स्कल्पचर देखने को मिले हैं। और साथ ही साथ में एक बियर्डेड मैन मिला है, उसके स्टैचू देखने को मिले हैं। देखिए इस बियर्डेड मैन को देखिए, स्टैचू आज से पाँच हज़ार साल पहले हमारे देश में जो सभ्यता थी ना, सिंधु घाटी सभ्यता, उनसे मिला। तो देखिए थोड़ा सा नोटिस कीजिए इसको, किस तरीके से कहीं ना कहीं आप इसके अंदर कलाकृतियाँ की गई है। इट मीन्स कहीं ना कहीं पे उस टाइम पे लोग ऐसे रहते होंगे। तो देखिए इनकी दाढ़ी किस लेवल से बनाए गए हैं पहले के टाइम में, है ना। ये इस तरीके के लोग आज से पाँच हज़ार साल पहले के लोग इस तरीके से फैशनेबल वे में रहना पसंद करते थे। उसके साथ ही साथ में अगर आप चेक करेंगे तो यहाँ पे इसके कपड़े का पहनावा देखिए किस तरीके से इसका कपड़े पहनने का स्टाइल है। उसके बाद सर में देखेंगे तो यहाँ से कुछ चीज़ें गई हैं, उसके बाद फिर यहाँ पे ऐसे कुछ लगा के रखे, मतलब सोच सकते हैं कि कितना स्टाइलिश वे में पहले के लोग रहना पसंद करते थे, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद फिर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो उसी के साथ में यहाँ पे स्टैचू मिला एक डांसर का। ये सब के सब चीज़ें देखकर हमें यहाँ पे बहुत ही सेल्फ एस्टिमेटेड मतलब खुद में आत्मसम्मान फील होता है। जब भी हम लोग देखते हैं तो आपको भी आत्मसम्मान फील हो रहा है कि हमारे देश में कुछ इस तरीके की चीज़ पहले एग्जिस्ट करते थे, है ना। उसी के साथ में हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्व होता है हमारे कल्चरल हेरिटेज के ऊपर। आपको भी गर्व होगा कि पहले के लोग इतने ज़्यादा क्या थे, डेवलप्ड थे, है ना। तो आगे बढ़ते हैं, देखिए आगे क्या बोला है कि उसी के साथ में हमें यहाँ पे क्या मिला है, एक इन्वर्टेड लोटस के ऊपर, इन्वर्टेड लोटस के ऊपर बलक और लाइन के यहाँ पे मूर्ति मिली है। आप ये देखिए, किस लेवल से मतलब इसको बनाया गया है। एक लोटस इन्वर्टेड है, उसके ऊपर ये लायंस और बुल्स कहीं ना कहीं पे बने हुए हैं। कितना ज़्यादा कलाकृतियाँ इसके ऊपर की गई होगी। और ये जो मूर्ति है ये कौन से एरा से बिलोंग करती है, तो मौर्यन काल से, है ना। मौर्यन के चंद्रगुप्त मौर्य ये लोग आए थे ना, उस टाइम में ये मूर्तियाँ बनाई गई थी। तो कितना ज़्यादा डेवलप होंगे ये सब। आगे बोला कि हमें यहाँ पे और भी एक मूर्ति मिली है गौतम बुद्धा की, जो मेडिटेट, मेडिटेशन करते हुए फॉर्म में आपको दिख रहे हैं, है ना। उसके बाद फिर हमें यहाँ पे एक स्टैचू मिली है, कहाँ से, तो कालखंड के अंदर हमें यहाँ पे मिले हैं जैन तीर्थंकर्स के स्टैचूज मिले हैं। तो ये भी एक टाइप का स्टैचू है जो बहुत ही ज़्यादा पुराना है। उसके साथ ही साथ में, अ, एलोरा, अ, केव ऑफ एलोरा, है ना, ये गुफाएं, एलोरा की गुफाएं, उसके अंदर अलग अलग टाइप की चीज़ें देखने को मिले हैं, जो कि कहाँ से बिलोंग करता है, तो राष्ट्रकूटा डायनेस्टी से, है ना। एक, एक तरीके से बोल सकते हैं कि इनका एक राष्ट्रकूटा एक काल आया था, इट मीन्स उनका दौर था जब वो राज करते थे, तो उस टाइम में ये बनाया गया था। उसके बाद बोला है कि जब भी हम लोग यहाँ पे इन सभी हेरिटेज को, ये सभी सभी चीज़ों को देखते हैं, तो हमें अपने आप में बहुत ही ज़्यादा प्राउड, गर्व फील होता है, खुशी महसूस होती है और हमारे कल्चर के प्रति हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट पैदा होता है, है ना। आप लोग भी बहुत ज़्यादा यहाँ पे रिस्पेक्ट फील हो रहा होगा कि हमारे देश में इस तरीके से कुछ चीज़ें थी। आगे यहाँ पे बोला है कि हमारा कल्चर हेरिटेज जो है वो सभी के सभी क्या है, मिलन है किस चीज़ का, तो अलग अलग टाइप के प्लेसेस का, बिल्डिंग्स का, मूर्तियों का, स्तूपास, है ना, स्तूपास, विहार, चैत्यास, टेम्पल्स, मॉस्क्यूस, मस्जिद हो गए, टॉम्स हो गए, फोर्ट्स, गेट्स, ये सब के सब चीज़ें हमारे पहले के लोग बनाया करते थे। तो इन सभी को बोल सकते हैं कि हमारे कल्चर हेरिटेज है, इन सभी से मिलकर हमारा कल्चर हेरिटेज बना हुआ है, ठीक है। आगे बोला है कि हम लोग पहले के समय हिस्टोरिकल प्लेसेस की बात करें तो जैसे कि यहाँ पे अभी के भी कुछ यहाँ पे जो फ्रीडम मूवमेंट्स हुए हैं, जैसे कि यहाँ पे बोला our freedom movements like Sabarmati, है ना। साबरमती भी हमारे लिए एक टाइप का क्या है, कल्चरल हेरिटेज है। साबरमती आश्रम हो गए, दांडी बोरली हो गए, उसके बाद फिर वृद्ध, वृद्धा हो गए, ये आप देख सकते हो फिगर में। उसके बाद फिर शांति निकेतन जो कोलकाता के अंदर स्थित है वो, उसके बाद फिर दिल्ली के अंदर, कोलकाता दिल्ली के अंदर स्थित है। आगे बोला है कि ये सब के सभी हमारे लिए क्या है, कल्चर हेरिटेज ही है। उसके बाद बोला है कि आगे यहाँ पे है, इसी के साथ ही साथ में अगर आप देखने जाएंगे तो अलग-अलग टाइप के लैंग्वेज, स्क्रिप्ट जो है, डिस्कवरीज ऑफ जीरो, मैथमेटिक्स के अंदर देखने जाओगे डिस्कवरीज ऑफ जीरो, कैलेंडर का डिस्कवरी, एस्ट्रोनॉमी खगोलीय शास्त्र जिसको आप बोलते हो, मतलब, आ, आ, वायुमंडल के बारे में जानना, अंतरिक्ष के बारे में जानना, तो एस्ट्रोनॉमी हो गया। आयरन्स के भी, आयरन्स, लिटरेचर्स, रिलीजियंस, युद्ध शास्त्र, chariots, political science, geology, botany, उसके बाद वास्तुशास्त्र, religions, republics, judiciary, legislation, environment protection, ये सब के सब जो है एक तरीके से क्या है हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिस्कवरीज है भारत के लिए, और ये सब के सब आप बोल सकते हो कि कल्चरल हेरिटेज में आता है, ठीक है। इतना क्लियर हुआ। अब हम लोग यहाँ पे मूव ऑन करते हैं आगे, और हम लोग यहाँ पे गुजरात में रह रहे हैं तो गुजरात के कुछ कल्चरल हेरिटेज के बारे में देखते हैं कि गुजरात का कल्चरल हेरिटेज क्या है।
तो गुजरात के अंदर आपको बहुत सारे ऐसे ऐसे प्लेसेस देखने को मिल जाएंगे जो बहुत ही सुंदर है और साथ ही साथ में उतना ही वो पुराना भी है, है ना। तो उसका जिक्र देखिए यहाँ पे कुछ करके रखे हैं और ये जितने भी देखे रखे हैं ट्रस्ट में सबके सब नेम्स ही हैं, ठीक है। तो आप लोग इसका प्रोनाउंसिएशन और अच्छी तरीके से चेकआउट कर लीजिएगा, सिर्फ नेम ही यहाँ पे आपको देखे रखे हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पे बोला गया है कि प्लेसेस जिसका यहाँ पे कल्चरली बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे प्रसिद्ध है और उसके साथ ही साथ में आर्कियोलॉजिकल उसका इंपॉर्टेंस बहुत है। आर्कियोलॉजिकल मतलब कि उनका ताल्लुक जो है ना वो पहले के समय से जुड़ाव जो है वो बहुत ही ज़्यादा है, है ना। तो इसमें सबसे पहले यहाँ पे आता है लोथल, है ना, जो यहाँ पे धोलका तालुका में स्थित है गुजरात के। उसके बाद आता है यहाँ पे रंगपुर। रंगपुर कहाँ पे है आपका, तो लिम्बड़ी तालुका इन सुरेंद्रनगर डिस्ट्रिक्ट, है ना, यहाँ पे ये स्थित है गुजरात में। उसके बाद फिर आपका ढोलावीरा जो कच्छ डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। उसके बाद रोजड़ी और श्रीनाथगढ़, ये भी जो है ये कहाँ पे स्थित है, तो राजकोट डिस्ट्रिक्ट में स्थित है ये सब के सब। ओके, उसके बाद कुछ प्लेसेस ऑफ पिलग्रिम्स, मतलब यहाँ पे कुछ तीर्थ स्थान का भी नाम दे के रखा है, जिसमें सबसे पहले यहाँ पे आता है विक्ट्री टावर ऑफ वडनगर, है ना, ये आपको देखने को मिल जाएगा गुजरात में। उसके बाद फिर स्टोन इंस्क्रिप्शंस अशोका के टाइम में जो बनाया गया था वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे जूनागढ़ में। सन टेम्पल ऑफ मोधेरा देखने को मिलेंगे। उसके बाद गेट ऑफ चंपारण देखने को मिलेंगे। रुद्र महालया देखने को मिलेंगे सिद्धपुर के अंदर। उसके बाद ही मनसार लेक देखने को मिलेंगे आपको। उसके साथ जामा मस्जिद देखने को मिलेंगे अहमदाबाद के अंदर। उसके बाद झोलतला, उसके बाद मीनारा जो कि यहाँ पे सेकिंग टावर भी उसको हम लोग बोलते हैं। उसके बाद सिसादिया इन जाली, जिसको मतलब ग्रिल जॉब होता है ना, सिसादिया इन जाली, वो आपको देखने को मिलेंगे गुजरात के अंदर। उसी के साथ ही साथ में कुछ बहुत फेमस फेमस टेम्पल्स भी हैं जो है यहाँ पे हाथी सिंह, उसके बाद फिर यहाँ पे है सहस्त्रलिंग लेक ऑफ पाटन, उसके बाद फिर Rajmahal of Vadodara, tomb of Mohabbat Khan, उसके बाद फिर यहाँ पे परसी, उसके बाद अगियारी ऑफ नवसारी, ये सब के सब जो है ना बहुत ही बेस्ट प्लेसेस है, ये, ये आपको एक बार जरूर देखना चाहिए गुजरात में। ओके, उसके बाद फिर यहाँ पे कुछ रिलीजियस मतलब धार्मिक जगह भी है जिसका इंपॉर्टेंस बहुत ही ज़्यादा है गुजरात के अंदर, जिसमें सबसे पहले यहाँ पे आता है द्वारकाधीश मंदिर जो कि द्वारका के अंदर स्थित है। उसके बाद फिर आपका सरदार पीठ ऑफ जगत गुरु शंकराचार्य प्लेसेस। उसके बाद one of the most famous जो है वो सोमनाथ मंदिर, जिसके अंदर बारह ज्योतिर्लिंग है ना, शंकर भगवान की ज्योतिर्लिंग वहाँ पे अवेलेबल है, मौजूद है। उसके बाद फिर यहाँ पे है अंबाजी नॉर्थ गुजरात जो कि भंसानाथ भंसाकंठ जिला के अंदर स्थित है। उसके बाद फिर आपका बहुचर जी जो महेसाना डिस्ट्रिक्ट के अंदर स्थित है। उसके बाद रणछोड़ दाराई मंदिर जो कि यहाँ पे डाकोर खेड़ा डिस्ट्रिक्ट के अंदर स्थित है। उसके बाद फिर यहाँ पे है समला जी जो कि अरावली डिस्ट्रिक्ट के अंदर स्थित है। ये सब के सब नेम जो है वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, गुजरात के अंदर ऐसे ऐसे नाम ही रखे जाते हैं। तो ये सब के सब प्लेसेस आपको गुजरात के अंदर जरूर देखनी चाहिए, इसका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस है आर्कोलॉजिकल वे में। ओके, आगे बढ़ते हैं, कुछ और भी यहाँ पे बोला है कि रिलीजियस और सोशल टूरिज्म ओरिएंटेड प्लेस है गुजरात के अंदर, जिसमें सबसे पहले यहाँ पे है पोलो फॉरेस्ट।
उसके बाद विजयनगर जो, जो कहाँ पे स्थित है, तो साबरकंठ डिस्ट्रिक्ट के अंदर स्थित है। उसके बाद फिर गुजरात का काइट फेस्टिवल भी आपको एक बार ज़रूर देखना चाहिए। उसके बाद कांका, जो, अ, कांकारिया कार्निवल, ये भी अहमदाबाद के अंदर होता है, ये भी बहुत ही फेमस है। उसके बाद ताना रा-, ताना रियाई फेस्टिवल जो वडनगर के अंदर होता है। उसके बाद नॉर्थर्न डांस फेस्टिवल मोधेरा में होता है। उसके बाद रन-, रणोत्सव इन कच्छ, रणोत्सव जो कच्छ के अंदर होता है। ये सब के सब जो है ये भी one of the most important cultural heritage बोल सकते हो कि ये गुजरात का है, ठीक है। ओके, तो अब हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कुछ टूरिस्ट प्लेसेस किसके, जैन और बुद्धिस्ट के, ठीक है। हम सबको पता है कि एशियन टाइमिंग के अंदर सभी धर्म को लोग यहाँ पे भारत के अंदर आए, सेटल्ड हुए। तो उनमें से यहाँ पे जो फेमस लोग थे उनमें से कहीं यहाँ पे जैन और बुद्धिस्ट भी थे, तो उनकी भी कुछ चीज़ें यहाँ पे जो है ना गुजरात के अंदर देखने को मिलते हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे बोला है कि जैन और बुद्धिस्ट रिलीजियस जो है ना वो भी भारत के अंदर बहुत ज़्यादा प्रचलित थे पहले टाइम में, है ना, हम सबको पता है। उसी के लिए जो बोला है कि धीरे धीरे जो है ये जो बुद्धिस्ट प्लेसेस और जैन प्लेसेस जो है उनके बहुत सारे ऐसे ऐसे केव जो है वो गुजरात के अंदर देखने को मिलते हैं, जो कि कहाँ आपको देखने को मिलेंगे तो सबसे पहले वडनगर के अंदर, उसके बाद आरंगा के अंदर खंभालिया, शामलाजी, उसके बाद फिर कोटेश्वर, तालाजा, उसका डंक, उसके बाद लास्ट में है ये जगाड़िया, है ना। ये नेम्स जो है थोड़ा थोड़ा सा गुजरात के लोग जो है उन्हीं के बेसिस पे रखे हैं। तो ये जो है ये आप यहाँ पे जाएंगे तो जैन और बुद्धिस्ट के कुछ चीज़ें, कुछ यहाँ पे कल्चर हेरिटेजेस आपको देखने को मिलेंगे, किस तरीके से यहाँ पे बुद्धिस्ट और जैन डेवलप्ड हुए थे। अब हम लोगों ने ऑलमोस्ट बहुत सारी चीज़ें देख ली हैं गुजरात के, जैसे कि यहाँ पे हम लोगों ने फेमस प्लेसेस देख लिए, उसके बाद फिर कुछ पुराने आर्कोलॉजिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है वो देख लिए, उसके बाद हम लोग यहाँ पे कुछ रिलीजियस प्लेसेस भी देख लिए, उसके बाद अभी जस्ट हम लोगों ने बुद्धिस्ट और जैन के बारे में देखे। अब एट द एंडिंग में हम लोग यहाँ पे गुजरात के one of the most famous fairs को भी हम लोग चेक कर लेते हैं, कौन-कौन से most famous fairs, it means मेले गुजरात के अंदर लगते हैं। तो देखिए यहाँ पे बोला है वही चीज़ जो मैंने आपको बताया कि बहुत अलग-अलग टाइप के कल्चर्स हमें यहाँ पे गुजरात के अंदर देखने को मिले। उसी में से जो है ये, ये जो फेयर के कल्चर है, फेयर हैविंग ट्रेडिशनल, ये जो मेले हैं ना वो गुजरात के कल्चर, उसके बाद धर्म, धार्मिक और सामाजिक इम्पोर्टेंस, ये जो मेले हैं ना उनका बहुत ज़्यादा है गुजरात के अंदर। मेले जो होते हैं वो गुजरात के लोगों के लिए इनका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है अलग अलग तरीके से, जैसे धार्मिक धर्म, धर्म के बेसिस पे लोग उनको बहुत ज़्यादा मानते हैं, ट्रेडिशनली पहले से भी चलते आ रहे हैं तो भी यहाँ पे लोग उनको बहुत ज़्यादा मानते हैं, इसलिए गुजरात के अंदर बहुत अलग अलग टाइप के आपको मेले देखने को मिलेंगे। तो वो कुछ इंपॉर्टेंट मेले जो हैं उनके नेम्स वो कब होते हैं, कहाँ पे होते हैं, उनका डेट और उसके बाद उनका नेम्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे इसके अंदर चेक कर लीजिएगा। मैं कुछ कुछ इंपॉर्टेंट फेयर्स को आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे देखेंगे तो मोधेरा फेयर है ना, ये कहाँ पे होता है तो आपका मोधेरा के अंदर होता है ये फेयर, मतलब ये लगता है, ठीक है।
डेट भी आपको यहाँ पे दे के रखें। उसके बाद भी यहाँ पे है भावनाथ महादेव फेयर, है ना, जहाँ पे महादेव जी की मूर्ति भी आपको देखने को मिलेंगी। यहाँ पे मेले लगते हैं, सबके सब बहुत एंजॉय करते हैं। उसके बाद बहुता फेयर जो अहमदाबाद में होता है, उसका नाल नलंक फेयर जो यहाँ पे भावनगर में होता है। तो ये फेमस कुछ फेयर्स हो गए और ये आपको पूरा लिस्ट दिख रहा है। ये फेयर्स गुजरात के one of the most fair important fairs में से एक है, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे चैप्टर के लास्ट टॉपिक पे आते हैं। ओके, तो अब हम लोग यहाँ पे पहुँच चुके हैं चैप्टर के लास्ट सेकंड पॉइंट पे और ये टॉपिक हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो समझते हैं इससे। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम सबको पता है कि भारत के अंदर पूरे वर्ल्ड में से अलग-अलग देशों से लोग यहाँ पे आकर रहे हैं और अपनी संस्कृति को हमें दी और हम लोग इतना प्रॉस्पर्स मतलब समृद्ध बन गए, है ना। तो हम लोग उन्हीं के बारे में समझने वाले हैं इसके अंदर कि किस किस तरीके के लोग भारत के अंदर आए और हमें उनके बारे में सीखेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे पहले बोल के रखा है कि जो भी पहले के लोग थे हमारे देश के अंदर जो भी एग्जिस्ट करते हैं वो लोग ऑलमोस्ट यहाँ पे साउथ अफ्रीका के अंदर से धीरे धीरे आए और भी अलग अलग जगह से आए। और इसको हम लोग देखते हैं अलग अलग टाइप से कहीं ना कहीं यहाँ पे उन लोगों ने हमारे देश को फॉरेन ट्राइब जो भी यहाँ पे विदेशी जनजातियाँ हैं वो इंडिया के अंदर फॉरेन ट्राइब्स आकर हमें यहाँ पे अलग तरीके से समृद्ध बनाएं और दूसरों से यहाँ पे हमें अलग बनाएं। उसके बाद यहाँ पे बोला कि यही जो है धीरे धीरे ये जो ट्राइब्स हैं वो सबके सब हमारे देश के अंदर पाने लगे, मतलब मिलने लगे और हमारे देश के ही होकर सबके सब रह गए। ओके, तो अब हम लोग वही जनजातियों के बारे में पढ़ेंगे कौन कौन से जनजातियों के लोग हमारे देश के अंदर आकर रहें। तो देखिए इसमें आप ऐसा माना जाता है कि द्रविडियंस जो है वो हमारे देश के सबसे पुराने निवासी हैं, है ना। भारत के सबसे पुराने निवासी में से एक निवासी कौन है? द्रविडियंस, ठीक है। और लेकिन यहाँ पे मॉडर्न रिसर्चर जो अभी के जो रिसर्चर्स हैं, जैसे कि यहाँ पे कुछ भाषा विज्ञान के लोग, कुछ यहाँ पे मानव विज्ञान के लोग, उन लोग ऐसा बोलते हैं कि द्रविडियन से पहले भी यहाँ पे छः और ट्राइब आकर भारत के अंदर रुके और हमारे देश को एक्सप्लोर किए, बढ़ाएं, ठीक है। तो अब हम लोग उन्हीं के बारे में समझेंगे कि इंडिया के अंदर कौन-कौन से टाइप के लोग आए। तो सबसे पहले यहाँ पे माना जाता है कि हमारे देश में सबसे पहले कौन आए हैं? नेग्रोशिएट, जिसको हम लोग बोलते हैं हबसी पीपल, है ना। तो ये इस ये किस तरीके के थे? तो देखिए ऐसा मान्यता है, कुछ इतिहासकार ऐसा बिलीव करते हैं कि जो नेग्रोटिएट और नेग्रोस जो पीपल हैं वो सबसे पुराने निवासी हैं, सबसे पुराने निवासी भारत के माने जाते हैं। आगे बोला कि वो लोग जो है वो बेसिकली अफ्रीका से होते हुए बलूचिस्तान से होते हुए भारत देश के अंदर आए थे। आगे बोला कि ये लोग जो है, इन लोग नॉर्मली देखोगे तो ये लोग ब्लैक कलर के दिखते थे और हाइट जो था इनका मैक्सिमम फोर टू फाइव फीट इनका हाइट था और उनके जो बाल थे ना वो करली हुआ करते थे, पूरा घुंघरेले उनके बाल हुआ करते थे, ठीक है। नेग्रोशिएट पीपल के बाद जो भारत के अंदर दूसरे जो नहीं।
नेग्रोस्टेट पीपल के बाद भारत के अंदर जो दूसरी यहाँ पे जातियाँ आई उनको यहाँ पे ऑस्ट्रोलॉइड बोला गया, ठीक है। ऑस्ट्रोलॉइड का दूसरा नाम यहाँ पे क्या है, निषाद पीपल भी बोला गया। अब इसके बारे में क्या मान्यता है, क्या-क्या इनके लक्षण थे, उनके बारे में समझते हैं, ठीक है। तो बेसिकली ये ऑस्ट्रोलॉइड पीपल्स है उनके बारे में ऐसा बोलना है कि वो लोग साउथ ईस्ट एशिया से भारत के अंदर आए थे रहने के लिए। उनकी फिजिकल कंडीशन मतलब वो लोग दिखते कैसे थे उनके बारे में कुछ बताया गया है। तो देखिए वो लोग दिखने में पूरे ब्लैक स्किन के थे, उनके जो सर थे वो पूरे चौड़े हुआ करते थे, ठीक है। उसके जो नोज थे वो लोग के नोज फ्लैट हुआ करते थे, चपटे टाइप के नोज हुआ करते थे और हाइट में छोटे हुआ करते थे वो लोग, ठीक है। जो यहाँ पे ऑस्ट्रोलॉइड के बाद आर्यंस आए ना, उन लोगों ने ही यहाँ पे ये ऑस्ट्रोलॉइड पीपल को निषाद पीपल भी बोले थे, क्लियर। आगे बोला कि हम लोग अगर यहाँ पे बा-, बेसिकली बात करें तो ऑस्ट्रोलॉइड जो है उन लोग अलग-अलग टाइप के और भी यहाँ पे जो बोल सकते हैं लोगों को यहाँ पे प्रोड्यूस किए और भी संस्कृति को पैदा किए, जो है यहाँ पे कोल, मुंडा, काशी ट्राइब्स और ट्राइब्स ऑफ आसाम के अंदर भी ऑस्ट्रोलॉइड पीपल्स ही पाए जाते हैं, उन्हीं के कुछ अंश हमें देखने को मिलते हैं। उसके बाद फिर ट्राइब्स ऑफ निकोबार और मा-, म्यांमार, इन सभी के अंदर भी हमें यहाँ पे ऑस्ट्रोलॉइड पीपल के सिमिलैरिटीज़ देखने को मिलते हैं, ओके। आगे बोला है कि इनका जो कंट्रीब्यूशन है, ऑस्ट्रोलॉइड पीपल का जो कंट्रीब्यूशन है हमारे देश को डेवलप्ड करने में, बड़ा बनाने में, वो बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे यही लोग जो थे ना, इन लोगों ने सबसे पहले क्ले यूटेंसिल मतलब यहाँ पे मिट्टी के बर्तन बनाना सबसे पहले इन्हीं लोगों ने शुरू किया था। ये लोग कॉटन के कपड़े पहना करते थे और उनके बाद इनके पास और भी बहुत ही अलग-अलग टाइप के स्किल्स थे जो हम लोगों ने बोल सकते पूरे भारत के लोगों ने उनसे सीखा, और इसीलिए ऐसा मान्यता है कि ये लोग बहुत ही ज़्यादा हम लो-, हम लोग को डेवलप करने में इनका हाथ था। और उन्हीं के साथ ही साथ में ऐसा मान्यता है कि ऑस्ट्रोलॉइड पीपल्स को बहुत ही ज़्यादा धर्म के ऊपर विश्वास भी था, ठीक है। ये हो गया हमारा ऑस्ट्रोलॉइड्स के बारे में। अब one of the most important जो है वो है ड्राविडियंस, और इसके बारे में एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं, तो इसको ध्यान से समझिएगा। तो देखिए ड्राविडियंस ही ऐसे लोग हैं ना जिनको ओरिजिनली माना गया है कि वो लोग इंडिया से ही बिलोंग करते थे, वो लोग कुछ किसी दूसरे देश से भारत के अंदर नहीं आए थे, वो लोग इंडिया के ही माने जाते हैं। और वो लोग स्टोन एज के निवासी है ना, ये डिसेंट मतलब निवासी, और ये लोग स्टोन एज से ही भारत के अंदर रह रहे थे, वो लोग यहीं के हैं, ठीक है। अब यहाँ पे माना देखते हैं कि ये ड्राविडियंस है ना, उनको यहाँ पे मोहनजोदारो कल्चर का क्रिएटर भी माना गया है। मतलब मोहनजोदारो जो सभ्यता थी ना, उन लोग को प्रोड्यूस करने वाले कोई और नहीं थे बल्कि ड्राविडियंस ही थे, ठीक है। आगे बोला कि The tribe which came from north survived in their languages and cultures features. Later on they were कॉल्ड ड्राविडियंस। जो भी भारत के नॉर्थ साइड से लोग यहाँ पे भारत के मिडिल साइड में आए या फिर नॉर्थ देशों से जो भी भारत के अंदर लोग आए, वो लोग अपने लैंग्वेज के, वो लोग अपने कल्चर के, अपने फीचर जो भी थे वो सबके सब उन लोगों के साथ में शेयर किए और उन लोगों को भी बाद में ड्राविडियंस का ही नाम दे दिया गया। उन लोगों को भी हम लोग यहाँ पे ड्राविडियंस ही बोलने लगे, ठीक है। आगे बोला है कि ड्राविडियंस ही जो थे ना, उन्होंने ही हमें यहाँ पे कॉन्सेप्ट, मतलब हमें यहाँ पे ये बताए थे कि यहाँ पे जो देवी हो, देवी जो भी हमारे पूज, पूजा करते हैं तो देवी माता जो भी है वो सबके सब हमारे लिए माता के समान है और जो भी हमारे भगवान है वो सबके सब हमारे लिए पिता के समान है। और इसीलिए हम लोग ऐसा मानते हैं कि पार्वती माता जो है वो हमारे एज एन मदर टाइप के हैं और उनके बाद जो शिव जी हैं वो हमारे लिए पिता के समान है, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट इन्होंने ही डेवलप करके दिए थे। आगे बोला है कि यहाँ पे जो भी ट्रेडिशन, हमारे परंपरा, ट्रेडिशन मतलब परंपरा, हमारे परंपरा में जो हम लोग पूजा करते हैं ना प्रकृति के, नेचर का, उसके बाद फिर नेचर का जो भी हम लोग पूजा करते हैं वो सब के सब इन्हीं का ही दिया हुआ गिफ्ट्स है। किसका? ड्राविडियंस का। आगे यहाँ पे है हमारे परंपरा में जो पूजा करते हैं किससे, तो धूप, जिसको आप बोलते हो ना कि अगरबत्ती से आप पूजा यहाँ पे करते हैं, उनके बाद फिर दीप जलाते हैं, आरती करते हैं, ये सब के सब भी ये ड्राविडियंस ने ही हमें यहाँ पे दिया है। ये कॉन्सेप्ट के हमें इनसे पूजा करना चाहिए, ड्राविडियंस ने ही हमें बताया। आगे बोला इन्हीं के साथ में हम लोग प्रकृति की पूजा करते हैं, पहाड़ों को भी हम लोग पूजा करते हैं, पेड़ पौधों की पूजा करते हैं, एनिमल्स की पूजा करते हैं, ये सब के सब भी ये ड्राविडियंस का ही दिया हुआ एक तरीके का तोहफा मान सकते हैं, गिफ्ट मान सकते हैं, ठीक है। आगे बोला है कि ओरिजिनली डाइट्स, डाइट्स मतलब बोल सकते हैं कि देवताएं, जो भी हमारे देवता हैं, तो जो भी यहाँ पे ड्राविडियंस के देवताएं थे ना, उनको आगे चलकर आर्यंस ने क्या किए, रीस्टैब्लिश्ड किए। क्योंकि ऐसा मानते हैं कि ये जो आर्यंस थे वो लोग इनके जो भी कल्चर हैं उनसे साथ बहुत ज़्यादा घुल मिल गए थे, इन्फ्लुएंस हुए थे उनके साथ में, और इनके कल्चर के साथ में मिलजुल कर ड्राविडियंस के साथ में उनके जो भी यहाँ पे कल्चर थे उनको और भी ज़्यादा आगे बढ़ाएं, ठीक है। आगे बोला है इनके अंदर ड्राविडियंस और आर्यंस के अंदर में बोल सकते हैं बाद में आगे चलकर इंटरकास्ट मैरिज का परंपरा ने भी इन्हीं लोगों ने चालू किया। ड्राविडियंस ने मैक्सिमम ये जो इंटरकास्ट मैरिज है उनको शुरुआत किए थे, जिसके अंदर एक सिस्टम बिल्ट हुआ था, ड्राविडियंस हैज़ मर्टरलेंस सिस्टम। आप बोल सकते हैं ये जो वर्ड है ये, इसका मतलब आप जो अभी के सिस्टम में देखते हैं कि जो भी यहाँ पे गर्ल्स हैं जब उनकी शादियाँ होती हैं तो वो लोग बेसिकली क्या होते हैं, जिनके साथ में भी शादियाँ होती हैं उनके घर में वो रहने जाते हैं। वही सिस्टम को हम लोग यहाँ पे मैटरनल सिस्टम्स बोलते हैं। तो ये जो सिस्टम है ना, ये सिस्टम का ओरिजिनेटर ड्राविडियंस को ही माना गया, ठीक है। उसी टाइम से परंपरा शुरू हुई थी, ठीक है। आगे बोला कि ड्राविडियंस ने आगे जाके प्रोग्रेस किए बहुत ही अलग अलग टाइप के क्राफ्ट को, मतलब अलग अलग टाइप के क्राफ्ट, आर्ट, कलाओं को, बिल्डिंग्स बनाने की कला, बोर्ड बनाने की कला, ये सब सीने, कुछ भी यहाँ पे सिलाई बुनाई की कला, उनके बाद स्पिनिंग, कुछ भी सिलना होता ना, स्पिनिंग्स करना, वो सब, उसका डेइंग एक्सेट्रा, ये सब के सब जो कलाएं हैं ना, ये ड्राविडियंस ने ही सभी को दिया था। आगे बोला कि यहाँ पे चूंकि हम सबके सब जानते हैं कि आर्यंस बहुत ही ज़्यादा मात्रा में पाए गए हैं, है ना, इसीलिए आर्यावर्त भी नाम पड़ा है। तो आर्यन का डोमि-, आर्यन का डोमिनेंस यहाँ पे भारत के अंदर ज़्यादा था। इसी कारणवश हुआ क्या कि यहाँ पे आर्यंस ने जो भी यहाँ पे द्रविडियंस हैं उन सभी को सेटल्ड कर दिए, कहाँ पे, दूसरे साइड में यहाँ पे सेटल्ड कर दिए। जैसे कि यहाँ पे देखा है as the result today we can see जो भी यहाँ पे द्रविडियंस हैं उन सभी को द्रविडियंस को शिफ्ट कर दिए आर्यंस कहीं और भारत के ही दूसरे प्लेसेस पे शिफ्ट कर दिए, जिसके कारण आज हम लोगों को यहाँ पे द्रविडियंस का जो बोल सकते हैं कि देखने को हमें कहाँ कहाँ पे मिलते हैं। तो देखिए द्रविडियंस फैमिली हमें देखने को मिलते हैं तमिल साइड में, इसलिए वो तमिल बोलते हैं, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम। तो ये सब जो बोलने वाले, जो भी बोलने वाले तमिल, कन्नड़, ये सब बोलने वाले जो भी लोग हैं ना, उन सबको आप बोल सकते हैं कि ये सब के सब कौन है, द्रविडियंस है, ठीक है। तो इसी के साथ में हम लोग द्रविडियंस को पूरा कंप्लीट किए। अब हम लोग यहाँ पे चेक कर लेते हैं कुछ अदर जो भी ट्राइब्स भारत के अंदर हैं, वो छोटे-छोटे ट्राइब्स रहे हैं, उनका कुछ ज़्यादा महत्व नहीं था, तो उनको भी हम लोग यहाँ पे चेकआउट कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए अदर ट्राइब्स में यहाँ पे भारत के अंदर जो आए वो हैं सिंपल, देखिए ये सब के सब नाम, जिसमें यहाँ पे सबसे पहले आते हैं मंगोलॉइड्स, अल्पलाइन, दिनार्क, अमरनोइड्स, ये सब के सब कुछ, ये सब नॉर्मल छोटे-छोटे यहाँ पे कुछ ट्राइब्स थे जो भारत के अंदर आके रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग मंगोलॉइड्स के बारे में पढ़ लेते हैं कि ये कहाँ से आए, कैसे थे ये लोग। तो देखिए इनके बारे में मान्यता है कि ये लोग सबके सब नॉर्थ चाइना के थ्रू होते होते, तिब्बत से होते होते इंडिया के नॉर्थ आसाम, सिक्किम, भूटान, वेस्ट बंगाल एक्सेट्रा में आकर रहना शुरू किए थे और उनकी प्रजातियां हमें उधर पे देखने को मिलती हैं। मतलब वहाँ पे जो लोग रहने वाले हैं ना, उन लोग के अंदर ये जो आपका मंगोलॉइड्स हैं उनके कैरेक्टर्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। आगे बोला है कि ये लोग धीरे धीरे अपने आप को मंगोलॉइड्स पीपल बोलने लगे। जो भी वहाँ पे लोग रहने वाले हैं वो लोग सबके सब उसी के अंदर ही चेंज कर दिए, आप ऐसा बोल सकते हैं, ठीक है। उनके कुछ फिजिकल मतलब वो लोग दिखते कैसे हैं तो उनके बारे में बता के रखें कि वो लोग दिखने में कुछ एलोइस कॉम्प्लेक्शन, मतलब उनके चेहरे का रंग कुछ एलोइस टाइप का हुआ करता था। उसके बाद उनके जो फेस थे वो फ्लैट थे, मतलब फ्लैट पूरा उनका चेहरा हुआ करता था। उनके जो, अ, चिक्स मतलब गाल थे वो पूरा चबी, मतलब मोटे-मोटे चबी टाइप के हुआ करते थे। और उनकी आँख जो थे वो आलमंड टाइप के, मतलब आंवला जो होता है ना उस वैसा पूरा पूरा गोल गोल टाइप का उनकी आँख हुआ करते थे, ठीक है। और इनके जो यहाँ पे येलो कॉम्प्लेक्शन मतलब, अ, येलोइश टाइप के उनके जो चेहरे के रंग थे ना, उनके कारण इनको मतलब एक नया नाम दे दिया गया था जिनका नाम क्या था, कृत। ओके, तो एक बात ये इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, क्वेश्चन में पूछा जाता है कि इनका नाम कृत क्यों पड़ा था, क्योंकि यहाँ पे उनका येलोइश कॉम्प्लेक्शन था, इसका एक अलग नाम पड़ गया था किरत, ठीक है, इतना क्लियर। अब यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कुछ और भी चीज़ें। तो यहाँ पे अल्पलाइन, दिनार्क और एमोनोइड्स के बारे में शॉर्ट में देकर रखा है, तो समझते हैं इसको। तो देखिए ये जो ये तीन ये तीन ट्राइब्स थे, इन लोग को ऐसा माना गया है कि ये तीनों के तीनों ट्राइब जो थे ये सबके सब पूरा सेंट्रल एशिया में से आए थे। एशिया के पूरे पूरे बीचों बीच जो पार्ट है ना, वहाँ से ये लोग ट्राइब्स, ये सब ट्राइब्स यहाँ पे भारत में आए थे। और ये जो ऑल ये तीनों ट्राइब्स हैं, इन लोग के जो कैरेक्टरिस्टिक हैं वो तीनों के तीनों सिमिलर ही देखने को लगते हैं, तीनों सेम ही सेम देखने को लगते हैं। इनके जो जीन्स हैं ये सबके सब सेम ही थे पाए गए हैं।
The origins of these tribes are found large number in Gujarat. ये जो तीनों ट्राइब्स हैं ये नॉर्मली हमें कहाँ कहाँ पे देखने को मिलते हैं, तो ये हमें गुजरात के सौराष्ट्र में, महाराष्ट्र में, बंगाल में, उड़ीसा में, जिसको उड़ीसा जिसको हम लोग उड़ीसा जो अभी यहाँ पे उड़ीसा उड़िया जो आप बोलते हैं, तो ये सब के अंदर हमें यहाँ पे इनके कुछ कैरेक्टरिस्टिक देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये नॉर्मल सा यहाँ पे था, ये सब के सब जो है ये नॉर्मल कुछ कुछ यहाँ पे ये पूरा पूरा लोग भारत के अंदर आके रहे थे। मेनली तो आपका दो मेन इंपॉर्टेंस है, एक है आपका द्रविडियंस, दूसरा है आर्यंस। ये मेनली ज़्यादा पूछा जाता है, तो इनको आप शॉर्ट में समझ लेना, ठीक है। कुछ दिक्कत है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। अब हम लोग यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट पे चलते हैं जो कि है आर्यंस, ठीक है। और आर्यंस के बारे में क्वेश्चन हर साल यहाँ पे बनता है, तो समझना शुरू करते हैं इससे। अब यहाँ पे आर्यंस में सबसे पहले ही टॉपिक में क्या बोल के रखा है कि जो नॉर्डिक आर्यन है ना, उनको माना जाता है creator Aryan civilization in India. मतलब भारत के अंदर आर्यन सिविलाइजेशन के क्रिएटर मतलब जन्मदाता जो है वो कौन थे, तो नॉर्डिक आर्यन थे, ठीक है। इनको आप लोग अच्छी तरीके से याद रखिएगा। आगे बोला कि हिंदू जो है, ओके, ये पॉइंट आप लोग अच्छी तरीके से सुनिएगा कि Hindu were the called Aryans in the Asian timing. पहले के टाइमिंग के जो आर्यंस है ना, उसी को अभी हम लोग क्या बोलते हैं, हिंदू बोलते हैं, ठीक है। मतलब आप ऐसा बोल सकते हो कि बोल सकते हो कि हमारे पूर्वज सबके सब क्या थे, तो आर्यंस थे, ठीक है। आगे बोला है कि जो एरिया जो एरिया में सबसे ज़्यादा यहाँ पे आर्यंस रहा करते थे, इस तो उनका नाम क्या पड़ गया, आर्यावर्त, है ना। तो यहाँ पे बोल सकते हो कि इंडिया के अंदर मैक्सिमम सबसे ज़्यादा क्या कौन हुआ करते थे, आर्यंस, इसीलिए भारत का एक नाम आर्यावर्त भी है, ओके। और भी एक नाम यहाँ पे है कि यहाँ पे भारत के अंदर सात नदियाँ एक साथ बहती थी, इसीलिए इसका नाम सप्त सिंधु भी पड़ गया। क्लियर। आगे पहले की टाइमिंग की बात करेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले आर्यन का जो पॉपुलेशन जो है वो कहाँ पे देखने को हमें मिला था, तो नॉर्थ वेस्ट वेस्ट साइड के अंदर हमें यहाँ पे देखने को मिला था भारत के, ओके। आगे बोला है कि यहाँ पे जो आर्यवर्त है पहले के टाइम में कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ था, तो देखिए यहाँ पे बिहार के मिथिला से लेकर पूरब में बिहार के मिथिला से लेकर साउथ में विंध्याचल तक फैला हुआ था, है ना। ये जो आर्यंस है कहाँ से कहाँ तक, तो बिहार के मिथिला से लेकर साउथ के विंध्याचल तक फैले हुए थे आर्यंस लोग, ओके। आगे बोला है दे वर मोर एडवांस। हाँ, ये जो आर्यंस थे ना वो सभी जितने भी उस टाइम में यहाँ पे कंटेम्प्रेरी मतलब जितने भी जनजातियाँ वहाँ पे रहा करते थे ना, उन सभी से ज़्यादा एडवांस थे कौन, आर्यंस, ठीक है। उस टाइम में ऐसा बोल सकते हैं कि जितने भी यहाँ पे जनजातियाँ थी, ट्राइब्स थे, उन सभी में सबसे ज़्यादा एडवांस कौन थे, तो आर्यंस थे। क्लियर। आगे बोला कि the vast land recognised various names, है ना। और यहाँ पे आर्यवर्त जो है, it means बोल सकते हो आर्यंस जहाँ पे रहा करते थे, तो इतने बड़े भूमि को अलग अलग नामों से भी जाना जाता है, जिसमें सबसे पहले यहाँ पे भारत भूमि बोल सकते हैं, भारत खंड, भारतवर्ष एक्सेट्रा, ये सभी के सभी नाम से हम लोग यहाँ पे आर्यवर्त को जानते थे। अभी यहाँ पे एक और भी चीज़ बोला है कि आर्यंस एक किंग हुए आर्या, उनके बाद जितने भी यहाँ पे टाइमिंग गुजरे, आगे बढ़कर जितने भी यहाँ पे समय आया, उन सभी में हम लोग यहाँ पे ये सारे नाम को रिप्लेस करके ये जो नेम है वो एक ही नाम दे दिए, क्या था वो, तो भारत, ठीक है। और वो अलग बात है कि अंग्रेज के आने के बाद यहाँ पे इनका नाम इंडिया भी पड़ गया, लेकिन भारत जो था वो सबसे ज़्यादा यहाँ पे यूज़ होने वाला नाम है। ओके, क्लियर। अब आगे बढ़ते हैं। आर्यन जो थे वो सबके सब सिंपल क्या थे, नेचर लवर थे, मतलब प्राकृतिक से उनको बहुत ज़्यादा प्यार था, है ना। आगे वो लोग को बहुत ज़्यादा प्यारा लग, अच्छा लगता था क्या करना, तो पेड़ों को पूजा करना, नदियों को पूजा करना, माउंटेन्स को, सूरज को हम लोग अभी भी पूजा करते हैं, हवाओं को, है ना, इसलिए हम लोग वायु देवी बोलते हैं, हवाओं का पूजा करना, बारिश, है ना, बारिश इंद्रदेव। तो यहाँ पे सिंपल इन सभी का पूजा करना हमारे कल्चर रह चुके हैं। आर्यंस बहुत ज़्यादा मतलब इन सभी चीज़ों को बढ़ावा दिए थे, इसलिए उनको नेचुरल लवर भी बोला जाता है। ओके, आगे बोले हैं कि आर्यंस ने ही यहाँ पे शुरू किए थे भजन से पूजा करना, प्रार्थना करना, है ना। ये भजन से प्रार्थना करना शुरू कौन किए थे, तो आर्यंस किए थे। और उनके बाद अलग-अलग टाइप के नेचुरल एलिमेंट्स का भी यूज़ करना शुरू किए थे, जैसे कि नीम का पत्ता, आम का पत्ता, ये सब के सभी हम लोग यूज़ करते हैं ना, तो ये सब के सब का क्रिएटर आर्यंस को ही माना जाता है। इन लोगों ने सबसे पहले शुरुआत किए थे। आगे बोलें कि जैसे जैसे यहाँ पे समय आगे बढ़ा तो यहाँ पे ये धर, हमारे धर्मों के अंदर और भी अलग-अलग टाइप की चीज़ें यहाँ पे पूजा पाठ में यूज होना शुरू हुआ। जैसे कि आ, कभी भी कोई शुभ काम होता था तो उसमें यहाँ पे रिसिटेशन, मतलब कि हम लोग यहाँ पे पढ़ना शुरू कर दिए, वेद को भी पूजा में वेद पढ़ना शुरू किए, उनके बाद यज्ञ करना शुरू किए। ये सब के सब एक्टिविटी जो थी वो इंडिया के अंदर और भी ज़्यादा प्रचलित होने लगी समय टू समय, है ना, समय आगे जैसे बढ़ते रहा उससे। अब यहाँ पे लास्ट टॉपिक में देखेंगे तो बोला गया है, इसीलिए हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि हमारे भारत का जो है, देखिए, there was a fine amalgamations of the tribes of their specific style living harmonious culture was form. हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि भारत जो है उसके अंदर अलग-अलग ट्राइब्स का मिलन जुलन है, सभी के सभी ट्राइब्स से मिलकर हमारा भारत जो है वो बना हुआ है। ओके, आगे यही सब ट्राइब्स इतने सारे अलग-अलग ट्राइब्स से मिलजुल कर जो बना है भारत, यही जो है भारत को एक अलग लेवल से ग्लोरी, है ना, इतना महान बनाता है और समृद्ध बनाता है हमारे हेरिटेज को। अगर इतने सारे ट्राइब्स नहीं आते तो क्या लगता है हमारा भारत इतना ग्लोरियस और प्रॉस्परस बन पाता, इतना महान और समृद्ध बन पाता? नहीं। तो यही लोग इतना समृद्ध बनाए। आगे बोले कि ये जो फॉरेनर ट्राइब्स इंडिया के अंदर आए और इन लोग मिले, इन्हीं के कारण बोल सकते हैं कि जो लंबे समय तक ये लोग सबके सब साथ रहे, तो इनके कारण ये लोग अपने ओरिजिनल आइडेंटिटी को लॉस्ट कर दिए और उसके बाद हमारे इंटरकास्ट मैरिजेस करके बोल सकते हैं कि हम लोगों से मिलकर यहीं के होकर रह गए।
क्लियर। आगे बोल सकते हैं कि outsider and local people were greatly influence on the languages. यहाँ पे बाहर के लोग और भारत के लोग, ये लोग आपस से एक दूसरे से बहुत अच्छी तरीके से घुल मिल गए, जुड़ गए और उसके बाद ये लोग अपने लैंग्वेजेस, अपने स्क्रिप्ट्स, अपने नेम्स, अपने रिलीजन्स, बिलीफ्स सबके सब आपस में एक दूसरे के साथ में इंटरचेंज किए, जिसके कारण यहाँ पे बोल सकते हैं कि यही लोगों ने एक बहुत बड़ा रोल प्ले किए इंडियनाइजेशन, भारतीयकरण करने में, भारत को बनाने में यही लोगों ने सबसे बड़ा रोल प्ले किए, ये जो फॉरेनर्स आए थे वो लोग इंडिया में। ओके, और आगे बोला कि ऐसे ही समय एशियन टाइमिंग के अंदर बोल सकते हैं कि ये सबके सब कल्चर से मिलकर जो है वो हमारा भारत बना है। ओके, आगे बोले हैं कि ये जितने भी लोग Indian, they all become Indian, जितने भी बाहर के लोग आए वो सबके सब भारत समय आगे बढ़ते समय में सबके सब आगे चल चल के क्या हो गए, भारतीय बनकर रह गए। इन शॉर्ट अगर हम लोग शॉर्ट में अगर हम लोग यहाँ पे बोलने जाएं तो एशियन इंडियन जो है, पहले के जो भी लोग हैं वो सबके सब मिलन मिलकर बने हैं, अलग अलग टाइप के कल्चर से मिलकर बने हैं और इतना इनरिच्ड, इतना महान समृद्ध बने हैं। और हमारा भारतीय कल्चर जो है वो वो भारतीय कल्चर इतना वेरीगेटेड बोल सकते हो, इतना महान और समृद्ध बन पाया है सिर्फ और सिर्फ इन्हीं के कारण, ठीक है। और इसी के साथ हम लोग यहाँ पे पूरा कंप्लीट करते हैं जितने भी टाइप्स के लोग भारत के अंदर आए, एग्जिस्ट करते थे वो। अब यहाँ पे हम लोग लास्ट टॉपिक ये पढ़ेंगे, हमारा कल्चर इतना महान और ग्लोरियस और प्रॉस्परस था, समृद्ध था, तो इतना महान और बोल सकते हैं कि इतना अच्छा हमारा कल्चर है, तो उनको हमें बचाने के लिए किस तरीके से क्या-क्या करना चाहिए वो भी तो समझना पड़ेगा ना। तो हमारा जो लास्ट टॉपिक है वो सिंपल इसी के ऊपर में है। तो अब हम लोग यहाँ पे पहुंच चुके हैं चैप्टर के लास्ट टॉपिक पे, जो कि है प्रिजर्वेशन ऑफ हेरिटेज। तो हमें उसको कैसे बचाना चाहिए, हमारे पास क्या-क्या हम लोगों ने कुछ नियम्स बनाए हैं बचाने के लिए, उसको हम लोग यहाँ पे इस टॉपिक में समझेंगे। तो देखिए यहाँ पे बोला गया कि अगर हम लोग किसी भी पहलू से देखें तो हमारा इंडियन हेरिटेज जो है वो सभी के आंखों को कहीं ना कहीं पे खींचने वाला है। जब भी आप देखोगे तो आपको बहुत ही बेटर फीलिंग आएंगी। तो आई कैचिंग्स हैं, पिक्चर्स की मतलब बोल सकते हैं कि बहुत ही अनोखा और अट्रैक्टिव, आकर्षक है। हेरिटेज जो होता है वो किसी भी देश को के लिए बोल सकते हैं कि ग्लोरी लाता है, समृद्धता लाता है। अगर यहाँ पे हेरिटेज है तो उसको देखने के लिए विदेशों से लोग आएंगे तो कहीं ना कहीं यहाँ पे, यहाँ पे पैसों का सर्कुलेशन होता है, है ना। तो यहाँ पे किसी भी देश के डेवलपमेंट के लिए बोल सकते हैं कि हेरिटेज बहुत ही बड़ा रोल प्ले करता है। इंडिया जो है एक लीडिंग पोजीशन यहाँ पे पूरे वर्ल्ड में जो है सिक्योर करता है हम अपने हेरिटेज को बचाकर और सुरक्षित रखने में। दे, सभी देश के पास कुछ ना कुछ हेरिटेज है, इंडिया में भी है। तो इंडिया में जितने हेरिटेज है ना उन सभी हेरिटेज को बचा कर रखने में इंडिया भी जो है ना वो एक लीडिंग पोजीशन मेंटेन करके रखता है। मतलब हम लोग यहाँ पे अपने हेरिटेज की बहुत ज़्यादा रखवाली करते हैं। ओके, इसीलिए हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि हमारा पहला और शुभ काम यही है हर एक सिटीजन्स का कि हम लोग ये सुनिश्चित करें कि कोई भी यहाँ पे हमारे हेरिटेज को हम ना पहुंचाए, जो भी हमारे पुराने यादें हैं उन सभी को बचा कर रखें, उन सभी प्लेसेस को बचा कर रखें, ताकि उनकी इंपॉर्टेंस वैल्यू है वो हमेशा मेंटेन रहे, ठीक है।
इतना क्लियर। अब यहाँ पे इसी को मद्देनजर रखते हुए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है ना, जो हमारा भारतीय संविधान है उसके अंदर fundamental duties of Indian citizens है ना, कि भारतीय लोगों को क्या क्या यहाँ पे उनकी ड्यूटीज़ हैं वो बता के रखे हैं, जो कि आर्टिकल 51 ए के पॉइंट नंबर 6, 7 एंड 9 के अंदर कुछ चीज़ें डिस्क्राइब किए गए हैं, उनको हम लोग यहाँ पे चेक करते हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे बोल के रखा है कि जितने भी लोग हैं यहाँ पे भारत के अंदर उन सभी को इम्पोर्टेंस समझना चाहिए, हमारे जो भी कल्चर्स हारमोनियस हैं उन सभी की इम्पोर्टेंस को समझना चाहिए, उसकी प्रोस्पेरिटी को समझना चाहिए और उन्हें बचा कर रखना चाहिए। ये पहला पॉइंट। दूसरा यहाँ पे बोला है कि जितने भी यहाँ पे हमारे पास फॉरेस्ट है, टैंक्स है, रिवर्स है, पॉन्ड्स है, वाइल्ड एनिमल है, बर्ड्स पक्षी हैं, इन सभी को अच्छी तरीके से मेंटेन करके रखना चाहिए ताकि यहाँ पे जो भी हमारा नेचुरल एनवायरनमेंट है वो सबके सब जो है वो मेंटेन रहे और जो भी यहाँ पे पशु पक्षी है उन सभी के ऊपर कंपेशन बोल सकते हैं, करुणा और दया भाव दिखाना चाहिए जो भी लिविंग क्रिएचर है उन सभी के ऊपर, ठीक है। एट द एंड में बोल के रखे हैं कि हमारे पास जो भी यहाँ पे पब्लिक प्रॉपर्टी है उन सभी के ऊपर बोल सकते हैं कि कभी भी वॉयलेंस वे में कुछ भी चीज़ें नहीं करना चाहिए, ख़राब नहीं करना चाहिए, ये सब के सब हमें ध्यान रखना चाहिए, ओके। और लास्ट टॉपिक में बोला है कि यहाँ पे जो नेचर है उन्होंने हमारे लिए देखें कितने बेस्ट बेस्ट लेवल से हम लोग ने स्टार्टिंग में देखें कि लैंडस्केप बनाए हैं, तो हमें उनकी प्योरिटी है ना, उनकी शुद्धता, उनकी पवित्रता, उनकी सुंदरता को हमें क्या करना चाहिए, बचाना चाहिए, मेंटेन करके रखना चाहिए, ओके। और आगे लास्ट में बोला है कि कभी भी कोई भी नेचर जो है, nature has been created beautiful landscapes, हमारे लिए कितना बेस्ट लेवल से नेचर ने हमारे लिए ब्यूटीफुल लैंडस्केप्स बनाए हैं, उन्हें हमें बचाना चाहिए और मेंटेन करके रखना चाहिए। ये हमारा क्या है, सबसे मॉरल ड्यूटी में कंसिडर किया जाता है, ओके। एट द एंड में क्या बोला है कि देखिए यहाँ पे इंडियन हेरिटेज जो है वो आप ऐसा बोल सकते हैं कि वो जो है हमारे डेवलपमेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा लंबे समय से हमारे लिए बहुत ही बड़ा रोल प्ले कर रहा है, है ना, हमारे जो भी हेरिटेज है वो, क्योंकि उनको देखने के लिए कितने ही लोग आते हैं, उनके ऊपर रिसर्च करते हैं, तो हमारे डेवलपमेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, और ये जो है नेचर जो है वो हमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में बहुत कुछ डोनेट किए हैं, हमारे, हमें समृद्ध किए हैं हमारे भारत को, तो हमें ये चीज़ को समझना चाहिए। और इंडिया जो है वो बोल सकते हैं कि एक इनवैल्यूएबल अपॉर्चुनिटी मिला है इंडिया को, क्योंकि हमारे पास इतने सारे हेरिटेज है, तो हमारे लिए एक बहुत ही बड़ा अपॉर्चुनिटी कि हम लोग क्या करें तो इनको धीरे धीरे करके इनको डेवलप करें, ताकि यहाँ पे जो है हमारे नेचर का जो नेचुरल स्ट्रक्चर है वो और बेटर बने। तो हम लोग जितना बेटर लेवल से हमारे हेरिटेज को बनाएंगे उतना ही ज़्यादा लोग इंडिया के अंदर आएंगे, घूमेंगे, तो बोल सकते हैं कि यहाँ पे पैसों का फ्लो जो होगा वो फॉरेन करेंसीज इंडिया के अंदर आएंगे, तो हमें और ही बेटर लेवल से बेनिफिट्स मिलेंगे, ओके।
एट द एंडिंग में लास्ट पॉइंट में क्या बोल के रखे हैं कि इसी तरीके से इंडियन हेरिटेज जो है वो इंडिया के, के पीपल के डेवलपमेंट के लिए, इंडिया के जो भी सोशल है मतलब सामाजिक डेवलपमेंट के लिए, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, पॉलिटिकल, ये सब डेवलपमेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट्स हैं। एंड कल्चर फिर ऑल ओवर द सेंचुरीज। तो यहाँ पे ये जो है हेरिटेज वो चाहे किसी भी तरीके के डेवलपमेंट की बात हो तो उनके अंदर बहुत ज़्यादा सेंचुरीज से पहले के समय से ही ये जो है एक बहुत ही बड़ा रोल प्ले करते आ रहा है। और इसी के साथ में यहाँ पे पूरा चैप्टर हमारा कंप्लीट हुआ। समरी देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों ने यहाँ पे क्या देखे हैं, तो इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में हम लोगों ने देखे हैं कि किस तरीके से हमारा, अ, हेरिटेज है, कितने अच्छी तरीके से हम लोग को हेरिटेजेस मिले हैं। उसके बाद हम लोग ने इंडिया के बारे में समझे कि इंडिया जो है वो अभी के टाइमिंग में देखने जाएंगे तो पूरे पूरे वर्ल्ड में सेवन्थ पोजीशन पे आता है as an area wise and second position पे आता है एज एन पॉपुलेशन वाइज। उसके बाद हम लोग ने कल्चर को देखे कि कल्चर क्या होता है, तो हम लोग देखे कि द वे ऑफ लाइफ, जो भी हम लोग को जीने रहने सहने के तरीके हैं वो वे ऑफ लाइफ होते हैं, उसे हम कल्चर बोलते हैं। हेरिटेज हम लोग देखें तो हेरिटेज हमारे पास सिंपल दो टाइप के होते हैं, एक नेचुरल हेरिटेज और एक कल्चरल हेरिटेज। तो उसको हम लोगों ने यहाँ पे डिटेल में समझे। उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे हेरिटेज ऑफ गुजरात, गुजरात के अंदर क्या क्या है, जैसे धार्मिक स्थल हो गए थे, उनके बाद कुछ घूमने वाले प्लेसेस हो गए थे, उनके बाद जैन्स के भी कुछ प्लेसेस हम लोगों ने देखे थे। और उसके बाद बहुत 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 ज़्यादा मात्रा में यहाँ पे फेयर्स लगते हैं, मेले लगते हैं, उनको भी हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कस किए थे। उसके बाद हम लोग लैंड्स एंड पीपल देखें, जिसके अंदर ऑस्ट्रोलॉइड्स आ गए थे, नेग्रोइड पीपल्स, और उसके बाद फिर ड्राविडियंस, आर्यंस, मंगोलॉइड्स, ये सब के सब आए थे, उनको हम लोगों ने डिटेल में समझे। एंड द एंडिंग के लास्ट में हम लोगों ने कैसे यहाँ पे हमारे हेरिटेज को प्रिजर्व करके रखेंगे वो हम लोगों ने कंप्लीट किया। और इसी के साथ में पहला चैप्टर हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। ठीक है, तो आप लोग अपने वैल्यूएबल कमेंट्स जरूर भेजिएगा कि हाँ कहाँ पे क्या चीज़ आप लोग को लगता है कि ये होना चाहिए, उस चीज़ में ज़रूर आप लोग के लिए इंक्लूड करूँगा। ठीक है, तो यहाँ पे फर्स्ट जो हमारा चैप्टर है कंप्लीट हुआ। अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much.